प्यारे साथियों, आप लोग का Nitesh Maths से स्वागत है। हम जो अभी पढ़ रहे हैं ना, जिसका नाम है जी number system, और इतना शानदार चीज पढ़ रहे हैं ना, ये सब टॉपिक है ना, ये आपके पेपर में सिलेक्शन दिलाने के लिए टॉपिक सब बना है। एक्चुअली ये टॉपिक सब टफ नहीं, ये सब एकदम डेली लाइफ से मिलता जुलता सवाल सब है, जिसको हम खट-खट बना दे, और ऐसे ऐसे सवाल अपने पेपर में अक्सर आते हैं जिससे हमारा सिलेक्शन बहुत जल्दी हो जाए। देखो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले जी LCM HCF से रिलेटेड, वो बचपन वाले LCM HCF नहीं, LCM HCF से रिलेटेड जितने अपने पेपर में सवाल आते हैं ना, CGL, CHSL, CPO, ICR, जितने भी है ना आपके पेपर, जो भी वनडे एग्जाम है जहां एडवांस मैथ आता है, इस वीडियो से बाहर सवाल नहीं आएगा। कौन? LCM HCF से रिलेटेड वाला सवाल। इससे पहले वाला जो वीडियो देखे ना, उसमें हम जितना भी divisibility rule है ना, जैसे 9 से कौन कटेगा, 11 से कौन कटेगा, इन दोनों को मिला के 99, 72, 88, ये सब जो सवाल सवाल रहेगा ना, वो सब पिछले वीडियो में डिस्कस है। अगर आप नहीं देखें तो ये वीडियो देखने के बाद उसको भी जरूर देखिएगा, जिससे आपका पेपर में डायरेक्ट सवाल लड़ जाएगा। ठीक है दोस्त, तो देखो आज का जो वीडियो है ना, उसमें हम LCM HCF से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस है ना, उन सभी का जी एक एक करके धागा खोल देंगे और आप पेपर में टिक लगा के चले आएंगे। ये हमारी गारंटी है, एक सिलेक्टेड कैंडिडेट की गारंटी है, जो आपको ये वीडियो देखने के बाद इस टॉपिक में कभी दिक्कत नहीं होगा। आप बस देखो, समझाने का जिम्मा जी मेरा है। चलो सबसे पहले एक बात, हम सबसे पहले क्लास 7 में चलते हैं। क्लास 7 में देखिए, क्लास 7 में रेशियो में कुछ एक बात आता था, जैसे मान लो कोई आपको बोलता था गुरुजी, जैसे मान लीजिए दो नंबर है, मान लो अगर ये टू इस टू थ्री के अनुपात में लिखा हुआ है, समझो एक नंबर है जिसको हमने टू इस टू थ्री के अनुपात में लिखा, तो कोई एक्सप्रेशन है, तो आप बोलते थे गुरुजी सबसे पहले ना हम यहाँ पे ऐसा काम करते थे, इसको अगर हम टू एक्स लिख दे और इसको अगर हम थ्री एक्स लिख दे, कोई दिक्कत? अरे हाँ यार, टू इस टू थ्री है तो एक को हम टू एक्स लिख सकते हैं और एक को हम थ्री एक्स लिख सकते हैं। आपको पता है यहाँ पे एक्स क्या है? आपको पता है यहाँ पे एक्स क्या है? सोचो सोचो एक्स क्या है, एक्स क्या है? कोई भी नंबर एक्स से ए से लेके जेड तक <laughs> नहीं ना कोई नंबर ना कोई ऐसा कुछ नहीं है। समझो एक्स पता है क्या है यहाँ पे? यही चीज हम लोग को बचपन में नहीं बताया जाता एक्स क्या है, बस मान लेते एक्स क्या है। एक्चुअली पता है यहाँ पे एक्स क्या है, और यही इस वाले वीडियो का जी आत्मा है, और एक्स का नाम है जी HCF। जरा एफ को अच्छे से लिखूं ताकि ये मेरा एफ ना दोस्त बन जाए। एक्स क्या है जी? HCF। एक्स क्या है? HCF। गुरु जी एक्स HCF कैसे? अरे देखो टू एक्स और थ्री एक्स में कॉमन क्या है? एक्स के अलावा कोई कॉमन नहीं है, इसलिए एक्स HCF है। हमको नहीं समझ में आया, चलो बचपन वाले तरीके से ना हम अभी तुम्हें LCM निकाल HCF निकाल के बता देंगे। देखो टू एक्स बड़ा है तो टू एक्स से हम थ्री एक्स में डिवाइड किए तो कितनी बार में कटेगा? एक बार में कटेगा। यहाँ पे कितना आ गया? टू एक्स। तो गुरुजी थ्री एक्स में से टू एक्स जाएगा तो कितना बचेगा? एक्स। फिर एक्स से किसको डिवाइड कर दो? टू एक्स को। अरे ऐसे ना HCF निकालते हैं, यस सर। और दो बार में काट दिए और यहाँ पे कट गया, और जो बच गया यहाँ पे वही क्या कहलाता था? HCF कहलाता था। वही यहाँ पे क्या कहलाता था मेरे भाई?
HCF कहलाता था। ये बात आया समझ में? छोटा सा बात आपको समझना था, जो 2x और 3x में x क्या है जी, x HCF है। अगर ये समझ में आया तो हम ना अब क्लास फोर में चलेंगे और क्लास फोर में अपने को सबसे पहली बार एक फार्मूला पढ़ना है। इसी दोनों फार्मूला के मदद से ये सारा का सारा वीडियो है। देखो एक फार्मूला था क्लास सेवन में पढ़, क्लास फोर में पढ़ना था जी। देखो फार्मूला क्या था, first number into, yes sir अब याद आ रहा है कुछ कुछ, सेकेंड नंबर बराबर पता क्या होता है, LCM इंटू HCF. क्या हम बोले, first number into second number बराबर क्या होता है जी, LCM इंटू HCF. और ये फार्मूला अपने को जी होना चाहिए पता, आई होप आपको पता है, नहीं पता तो याद कर लीजिए। First number into second number बराबर LCM इंटू HCF. छोटा सा बात है, दो बात हम आपको समझाएं, टू इस टू थ्री में टू एक्स और थ्री एक्स लिख सकते हैं, जहां पे एक्स क्या है जी, एक्स HCF है, और एक फार्मूला होता है first number into second number बराबर LCM इंटू HCF. अगर ये दोनों बात समझ गए ना, डायरेक्ट पेपर के सवाल पे चलेंगे और एक एक करके मैं आपको समझा दूंगा सत्रह से अठारह सवाल का सॉल्यूशन। देखो प्यारे मित्र, देखो ये जो सबसे पहला सवाल है ना, ये सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला इस टॉपिक से सवाल है, ये सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला इस टॉपिक से सवाल है जी। दो नंबर है जिसका अनुपात पांच अनुपात सात है, जो फाइव इस टू सेवन में है। If the HCF is nine then find the largest number. आपको लार्जेस्ट नंबर बताना है। आप बोलेगा गुरुजी ये जो आपका फाइव इस टू सेवन लिखा हुआ है ना, तो फाइव इस टू सेवन को हम फाइव एक्स और सेवन एक्स लिख सकते हैं। यस सर। और जहां एक्स क्या होता है जी, एक्स होता है मेरे भाई HCF. एक्स क्या होता है, HCF, और एक्स का ही तो वैल्यू दिया हुआ है। यस सर, यस सर, अब पता चल गया। हियर एक्स का वैल्यू कितना है, nine. Then find the largest number, और लार्जेस्ट नंबर फाइव एक्स है या सेवन एक्स, सेवन एक्स है, तो आपका सेवन एक्स है, यही आपका लार्जेस्ट है। Seven into nine that is sixty three. आपके सवाल के जवाब आ गए। पता चला देखो कितना आसान सवाल है, अगर पता है तो सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला ये सवाल है। चलो प्यारे भाई अगले सवाल पे चलो, और अगले सवाल से भी देखना तुम बहुत कुछ सीखोगे छोटे-छोटे सवाल से, और फिर अच्छे-अच्छे सवाल पे कूदेंगे भाई। देखो तीन नंबर है जिसका अनुपात one is to three is to seven है और उसका LCM तीन सौ छत्तीस है, आपको उसका HCF बताना है। बोले गुरुजी कोई बड़ा बात नहीं है। देखिए हम क्या करते हैं, तीन नंबर है उसको हम फिर से रिपीट करके लिख लेते हैं one is to three is to seven में। साहब एक काम करें, हम इस नंबर को इसको एक्स मान लेते हैं, इसको थ्री एक्स मान लेते हैं और इसको जी सेवन एक्स मान लेते हैं। एक्स, थ्री एक्स और सेवन एक्स। और हमें इन तीनों का, हम पहले देखो LCM दिया हुआ है तो हम इन तीनों का LCM निकाल देते हैं, हम इन तीनों का LCM निकालते हैं। तो देखो एक्स, थ्री एक्स और सेवन एक्स, तो देखिए एक्स, एक्स, एक्स का LCM एक्स होगा, सात तीन का LCM इक्कीस होगा, तो इसका बाबू कितना LCM कितना आ जाएगा, सात तीन इक्कीस एक्स। आप समझ जाइए एक्स में कहीं ना कहीं एक छुपा है, तो एक, तीन और सात का LCM कितना होगा, इक्कीस होगा, क्योंकि प्राइम नंबर है तीन और सात, तो LCM कितना आ गया, इक्कीस आ गया, और एक्स चिपका हुआ, चिपका दो, क्या दिक्कत है, इक्कीस एक्स, और इक्कीस एक्स का वैल्यू कितना दे रखा है, तीन सौ छत्तीस दे रखा है। यहाँ से एक्स का वैल्यू ले आओ, तो एक्स बराबर इक्कीस से तुम काट दो, मतलब तीन सौ छत्तीस बटा इक्कीस, जब आप काटोगे तो इक्कीस से कम इक्कीस, बारह, इक्कीस, छह, एक सौ छब्बीस। ये एक्स का वैल्यू आया सोलह, और एक्स ही क्या होता है जी, HCF होता है। बस बस तुम्हारे सवाल का जवाब आ गया, फाइंड द HCF, और HCF को हमने कितना माना है, एक्स, और एक्स का वैल्यू कितना है बाबू, सोलह, that is option number A. क्या आप समझ पाए? देखो दो सवाल अक्सर पूछे जाते हैं और इसके जवाब नैनो सेकेंड में आ गए। ठीक है दोस्त, अगर आप ये समझ पाए हैं ना तो धीरे धीरे वीडियो का अब आरंभ होता है, क्योंकि पेपर में तो ऐसे सवाल भी अक्सर खूब आते हैं और इन सबसे रिलेटेड धीरे धीरे अच्छे सवाल की ओर बढ़ेंगे। और देखो तुम्हारा पहला सवाल, तो एक्चुअली तीसरा सवाल है, अब यहाँ से कॉन्सेप्चुअल सवाल सब आने लगेगा और अच्छी अच्छी लेवल के सवाल आएंगे। जितना आपको समस्या है ना, मैं वो सारा दूर कर दूंगा इस वीडियो में। देखो क्या है, HCF and LCM of two number is six and पाँच सौ पाँच हजार चालीस। अगर एक नंबर दो सौ दस है तो दूसरा नंबर बताना है। अभी हमने आपको बताया, अभी हमने आपको बताया जो first number into second number बराबर LCM इंटू HCF। अब देखो बाबू फर्स्ट नंबर क्या है, है ना, दो सौ दस, एक नंबर दिया है दो सौ दस। अब देखिए दूसरा नंबर आपको पता है क्या, नहीं पता, उसको एक्स मान, अब मत बोलेगा सर एक्स तो HCF होता है, अरे टू इस टू थ्री में टू एक्स और थ्री एक्स मानेंगे, वहां ना एक्स और सी एफ होता है। हम यहाँ नंबर भी को एक्स मान लिए तो क्या दिक्कत है, हम यहाँ नंबर भी को एक्स मान लिए, सेकंड नंबर को क्या मान लिए, एक्स मान लिए, बराबर LCM इंटू HCF। देखिए आपका LCM, देखिए पहले HCF लिख लेते, क्या दिक्कत है, छह गुने पांच हजार हो गया प्यारे मित्र। अब तुम काट दो, बोलो गुरुजी एक जीरो से एक जीरो कट गया और इक्कीस से काट देते छह गुने इक्कीस से सीधा काटते पांच सौ चार को, इक्कीस दूना बयालीस, आठ इक्कीस चौक चौरासी, और यहाँ से x का वैल्यू चौबीस छह का कितना आ गया, एक सौ चौवालीस आ गया। That is option number B, B for Baazigar.
बाजीगर, ओ मैं बाजीगर, खैर मेरा गाना बहुत बेकार होता है, मैं पता है, बस तुम समझ जाओ ऑप्शन नंबर बी आ गया, तुम्हारे हिसाब से जो भी ऑप्शन है। पता चला क्या है, दो नंबर है जिसमें से एक नंबर 210 दे रखा है और उन दोनों नंबर का HCF 6 है और LCM 5040 है, तुम्हें वो नंबर बताना है। ये सबसे छोटा सवाल था जहाँ पेपर में ऐसे सवाल आते रहते हैं। धीरे धीरे देखेंगे सवाल का लेवल बढ़ता जाएगा, आपका पेपर निकलता जाएगा। और देखिए प्यारे भाई अगला सवाल देखो, अगला सवाल तुम्हारा क्या है, the LCM of two numbers is 168। दो नंबर का HCF LCM जी 168 है और HCF जी 12 है, और if the difference between the numbers is 60 then what is the sum of the numbers. मतलब कायदे से एक्चुअली आपको नंबर्स निकालना है और उन दोनों का सम निकाल देना है। बहुत आसान काम है। अब यहीं से तुम्हारा कॉन्सेप्ट शुरू शुरू होगा और मैं इसलिए इस सवाल को 5 स्टार देता हूँ। इसलिए मैं इस सवाल को कितने स्टार देता जी, 5 स्टार। खाओ और खो जाओ, है ना इसका टैगलाइन। देखो दो नंबर का LCM 168 है, HCF 12 है, उनका डिफरेंस 60 है, आपको सम ऑफ द नंबर बताना है। देखिए एक्चुअली जो सवाल का खेला होता है ना, जो सवाल का आत्मा होता है ना, ये 12 इसी पे टिकता है, HCF पे टिक, टिकता है जी सवाल का आत्मा। सवाल का आत्मा कहाँ टिकता है जी, HCF पे। अगर HCF 12 है ना, तो देखो हम नंबर क्या मान लेंगे, लेट लेट नंबर्स बराबर बारह एक्स एंड बारह वाई। अब HCF देखो, कोई भी नंबर देखो, दो नंबर है और दोनों नंबर का HCF तुम्हें पता है 12 है, मतलब कहीं ना कहीं दोनों 12 का प्रोडक्ट है। तो मैं ऐसे माना एक नंबर को बारह एक्स माना और एक नंबर को बारह वाई माना, सिंपल सी बात है। अब जरा हमको एक बात बताइए, समझिएगा, अगर देखो LCM तुम्हारा दिया हुआ 168, तो तुम बारह एक्स और बारह वाई का LCM निकालो। मैं यहाँ पे लिख दे रहा मेरे प्यारे दोस्त, LCM ऑफ बारह एक्स एंड बारह वाई का LCM कितना होगा, तो बारह बारह का LCM बारह होगा और एक्स और वाई का LCM कितना होगा, एक्स वाई होगा। अरे आपको पता है ना, जब भी दो नंबर में आपको कुछ कॉमन नहीं दिखता है तो आप उन दोनों को गुना कर देते हैं, LCM क्या वही नंबर चला आता है। जैसे बारह बारह तो कॉमन है, तो बारह बारह का LCM बारह होगा और एक्स और वाई का LCM कितना होगा, एक्स वाई होगा। तो आप डायरेक्ट लिखिएगा बारह एक्स वाई। मैं समझा रहा आपको, समझाने में समय लगेगा, पेपर में आप सेकंडों में बना देंगे, लेकिन अगर समझिएगा सेकंडों में तो पेपर में मिनटों लग जाएगा और कल्याण हो जाएगा आपका। रील्स के चक्कर में ना पड़े, रियल चीज पढ़े। देखिए।
देखो अब तुम्हारा LCM कितना दिया हुआ है दोस्त, एक सौ अड़सठ दे रखा है। अब आप उसको इक्वेट कर दीजिए तो बारह एक्स वाई और बारह एक्स वाई का वैल्यू कितना एक सौ अड़सठ है। तो प्यारे भाई यहाँ से एक्स वाई का वैल्यू क्या आएगा, तो बारह से काट दीजिए, तो बारह एकम बारह, बारह चौके अड़तालीस, ये आपका पहला इक्वेशन आ गया जो हम एक्स और वाई माने हैं, और एक्स वाई का वैल्यू कितना है, चौदह आया है। अब देखिए एक और बात है दिया हुआ, देखो अगर एक्स और वाई है, एक इक्वेशन आया है, दो वेरिएबल है, तो कहीं ना कहीं एक और वेरिएबल आएगा तभी सवाल का जवाब दे सकते हैं, नहीं तो पॉसिबिलिटी आंसर दे सकते हैं अगर हम सिर्फ ऑप्शन नंबर वो सिर्फ हम पहले इक्वेशन को सोचेंगे तो। अब आइए, अब दे रखा डिफरेंस दे रखा दोस्त, क्या दे रखा, difference between the numbers is sixty दे रखा, डिफरेंस सिक्सटी दे रखा। डिफरेंस का मतलब क्या, दोनों नंबर का डिफरेंस। तो दोस्त दोनों नंबर का डिफरेंस कैसे निकालिएगा, बारह एक्स में से बारह वाई घटेगा तो वही तो डिफरेंस आएगा, और जो कितने के बराबर है, सिक्सटी के बराबर है। तो प्यारे मित्र यहाँ से अगर आप बारह कॉमन ले लेंगे तो अंदर में एक्स माइनस वाई बचेगा बराबर साठ। तो दोस्त एक्स माइनस वाई का वैल्यू कितना होगा जी, पाँच। अरे हाँ या ना, और यही हो गया आपका दूसरा इक्वेशन। जरा पहला और दूसरा इक्वेशन को अपने मन में देखो, पहला और दूसरे इक्वेशन को मन की आंखों से देखो, मन की आंखों से बहुत कुछ दिखता है। एक्स वाई दो नंबर का प्रोडक्ट चौदह है और उन्हीं दोनों का डिफरेंस पांच है, तो नंबर क्या क्या होगा गुरुजी, सात और दो होगा। क्यों? क्योंकि सात और दो का डिफरेंस पांच है और सात दूना चौदह है, हो गया, यही तुम्हारा आंसर है। लेकिन समझना ही तो एक्स और वाई का वैल्यू हम ले आए। आइए जरा मैं आपको थोड़ा सा समझा दूं, चलिए मैं अच्छे से लिख देता हूं। नाउ एक्स वाई का वैल्यू कितना है, चौदह है, एंड एक्स माइनस वाई का वैल्यू पांच है। तो अब, अब क्या लिखेगा, फ्रॉम मन से, फ्रॉम मन से एक्स बराबर सात और वाई बराबर दो लिख दिए। क्यों? अरे सात दूना चौदह, सिंपल, सात में से दो गया पांच, एक्स का वैल्यू बारह मान लीजिए। क्यों? क्योंकि अब बारह एक्स में से बारह वाई घटा है तो कायदे से कहने के बारह एक्स को बारह मान चुके हैं आप, ठीक है। एक्स का वैल्यू सात, वाई का वैल्यू दो। देखो ना आपसे पूछा क्या प्यारे भाई, आपसे पूछा then find the sum of the number. आपसे क्या पूछा, find the sum of the number. देखिए देयरफॉर सम, सम बराबर आप क्या लिखिएगा, बारह एक्स प्लस बारह वाई। अब देखो यहाँ से बारह कॉमन ले लो और यहाँ पे लिख लो एक्स प्लस वाई। आप चाहो तो नंबर भी निकाल के जोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सेवन प्लस टू तो बारह गुने नौ कितना आ गया, एक सौ आठ। देखिए तो कोई ऑप्शन है क्या हो एक सौ आठ? देखिए तो yes sir, option number C. चलते चलते चमत्कार, ठीक है। यार सी से कोई आप अच्छे मूवी का नाम चांदनी।
बहुत अच्छा अच्छा गाना, लगी याद सावन की वो फिर वो घड़ी झरी है, ये बहुत शानदार सॉन्ग है भाई। हर चलो सॉन्ग की दुनिया से वापस चलो, लेकिन फिर भी कितना प्यारा सॉन्ग है। आप चांदनी मूवी का जाइए वो सॉन्ग सुनिए, लगी आज सावन की फिर वो झरी है, क्या सॉन्ग है मेरे भाई। अब वीडियो पॉज करके गाना मत ढूँढने चले जाना, वीडियो देख के गाना ढूंढिएगा आप। देखो आओ तुम्हें सवाल हम तुम्हें समझा देते मेरे भाई। सवाल क्या था, दो नंबर है जिसका LCM 168 है और HCF 12 है और उनका डिफरेंस 60 दे रखा है, तो आपको सम ऑफ द नंबर्स बताना है। मैं क्या बोला, सवाल का आत्मा HCF में छुपा होता है। तो भाई आत्मा कितना है 12, तो एक नंबर को बारह एक्स मानेंगे, दूसरे नंबर को बारह वाई मानेंगे। क्यों? क्योंकि HCF 12 है, मतलब दोनों में कहीं ना कहीं 12 का प्रोडक्ट है, तो 12 को हम यूज कर लेंगे तो मेरा सवाल आसान बन जाएगा। सिर्फ एक्स वाई मानेंगे तो कल्याण हो जाएगा, बहुत लंबा जाना होगा, तो बारह HCF का यूज ही ना कर पाए भाई। तो बारह एक्स और बारह वाई आ गया, और इन दोनों का LCM कितना दिया हुआ एक सौ अड़सठ, तो हमने LCM बारह एक्स बारह वाई का मान लिया बारह एक्स वाई, बारह एक्स वाई का वैल्यू एक सौ अड़सठ, तो एक्स वाई का वैल्यू चौदह आ गया। अब दिया हुआ इन दोनों का डिफरेंस 60 है, तो बारह एक्स में से बारह वाई घटाएगा तो साठ आएगा। यहाँ से कहीं ना कहीं इसको भी फिक्स कर दिया एक्स माइनस वाई, जिसका वैल्यू कितना आ गया पाँच। आपके सामने दो इक्वेशन है, या तो सोल्व करो या फ्रॉम मन से लगाओ। मन से सोचोगे तो सात दूने चौदह, सात में से दो गया पाँच, मतलब एक्स और वाई का हम वैल्यू ले आए। जब हम एक्स और वाई का वैल्यू ले आए तो आपसे संख्याओं का योग पूछा है, तो आप अलग अलग बारह एक्स और बारह वाई निकाल के जोड़ लो या सीधे बारह एक्स प्लस बारह वाई जोड़ दो, कोई बड़ा बात थोड़ी है प्यारे भाई। आइए अभी देखिए अगला सवाल है, अगला सवाल भी आपका बहुत खूबसूरत है। अच्छा रुक जाओ थोड़ा सा, इसको मैं इधर कर दूं, ये अब आपको पूरा दिख रहा होगा प्यार से। LCM of two numbers is 90 whereas HCF is 6। आपको पता है ना सवाल का आत्मा कहाँ छुपा होता है प्यारे भाई, सवाल का आत्मा HCF में छुपा होता है। ये है जी आत्मा, ये है जी आत्मा, ठीक है। अभी देखो एक number, if one number is twelve more than the other, मतलब इन दोनों का डिफरेंस बारह है। अरे एक नंबर दूसरे नंबर से बारह, बारह ज्यादा है, मतलब दोनों का डिफरेंस बारह है। तो हम यहाँ से जल्दी से नंबर मान लेते हैं, तो लेट नंबर्स बराबर six x and six y. अब हम सिक्स एक्स और सिक्स वाई का जल्दी से LCM अगर हम आपको बोलें, बोलिएगा LCM क्या होगा इसका, सिक्स एक्स वाई होगा, और यही किसके बराबर है, कहीं ना कहीं नब्बे के बराबर है। अगर ये नब्बे के बराबर है तो एक्स वाई का वैल्यू कितना आ गया पंद्रह, और ये आपका क्या आ गया इक्वेशन फर्स्ट आ गया। आया समझ में? अरे दिया ना LCM आपका नब्बे, एक्स वाई का वैल्यू पंद्रह आ गया। अब दिया if one number is twelve more than the other number, मतलब इन दोनों का डिफरेंस है बारह।
तो six x minus six y का वैल्यू बारह है, सिक्स कॉमन लेके भेज दीजिए, x y, x minus y का वैल्यू कितना आ जाएगा दो। ये दूसरा इक्वेशन है और पहला इक्वेशन क्या है, एक्स वाई बराबर पंद्रह है, ये पहला इक्वेशन। अब आप ये सोचिए किसी दो नंबर का प्रोडक्ट पंद्रह है और इन दोनों का डिफरेंस दो है, तो गुरुजी पाँच तिया पंद्रह, अरे होता है कि नहीं होता है? अगर आप पंद्रह को तोड़ोगे तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच में से तीन गया दो भी है, यस सर, तो हो गया। तो फ्रॉम मोदी जी मतलब मन से, फ्रॉम, अरे मोदी जी मन की बात कर सकते तो हम मन से क्यों नहीं लिख सकते, सिंपल बात है। फ्रॉम मन से x बराबर पाँच वाई बराबर तीन हमने मान लिया। अब आपसे क्या पूछ रहे हैं, then find the greater number. भाई दुनिया जानता है ग्रेटर नंबर जो ज्यादा x, जो ज्यादा वही ग्रेटर नंबर है, देयरफॉर ग्रेटर नंबर कितना है आपका सिक्स एक्स है ना जी, देख रहे हैं आपका ग्रेटर नंबर कितना सिक्स एक्स, छः गुने पाँच कितना आ जाएगा तीस, और यही आपके सवाल के जवाब। अरे हाँ या ना, यस सर, अब समझ में आया सर। पिछला सवाल देखिए ना, पिछला सवाल ना सर दो पन्ना में गया था, अब पहला सवाल को आप शुरू नहीं हुआ कि आप खत्म कर दिए। बस समझने में देर लगता है, बनाने में देर नहीं लगता है। बोलते हैं ना भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं। खैर इसका यहाँ कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। देखो यहाँ पे सवाल नंबर छह देखो, ये बहुत तगड़ा सवाल है और ये सवाल भी फाइव स्टार के हकदार है। फाइव स्टार का मतलब टफ नहीं होता है, फाइव स्टार का मतलब होता है पेपर में अक्सर आता है और प्यारा सा कॉन्सेप्ट है। The product of two number is सड़सठ सौ साठ and their HCF is तेरह, how many such pair of numbers can be formed. देखो दो नंबर का प्रोडक्ट सड़सठ सौ साठ है और उनका HCF तेरह है, how many such pair मतलब पॉसिबिलिटी बता रहा है कितना ऐसा हो सकता है। अगर एक और कंडीशन देता तो डायरेक्ट आंसर आता, बोलता हाँ ये भी वो नंबर है, लेकिन इतना पेयर्स पूछ रहा है, पॉसिबल पेयर्स पूछ रहा है, ठीक है। अभी हमने आपको बताया भी था कुछ बात, ऐसे सवालों का आत्मा कहाँ होता है जी, HCF में होता है। ये है जी सवाल का आत्मा। सर हमारी आत्मा तो कोई और ले गई सर, लेकिन हम बिना आत्मा के जिए जा रहे हैं। कोई बात नहीं, आप, आप ये मत सोचिए नौकरी लग जाएगी तो फिर वो आत्मा आपको लौटा दी जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। नौकरी लगने के बाद भी आत्मा लेके जाने वाले लेके चले ही जाते हैं। तो आप जिंदगी में अकेले हैं और अकेले ही रहिए। नौकरी के बाद ही देखिए गुरुजी हम तो ऐसे सिंगल लौंडे हैं, तो हम तो सिर्फ शादी पे ही विश्वास रखें। गुरुजी शादी ही एक प्रथा है जहाँ हमें एक लड़की या हमें एक पत्नी मिल सकती, वरना हमसे तो ऐसा नहीं होगा। ये भगवान को मनाइए, वो क्या कहते हैं रिवाज शादी। एक गुरुजी अपने लिए वही बचा हुआ है, वही आखिरी रास्ता है, तो उसके लिए नौकरी लेना मैंडेटरी है, ठीक है। चलो देखो यहाँ पे आत्मा के पास चलते हैं और आत्मा कितना है, तेरह है, तो आत्मा से दो आत्मा का मिलन कैसे होगा? तो बोलिएगा सर लेट आत्मा बराबर, लेट आत्माज बराबर क्या क्या बोलिएगा, तेरह एक्स एंड तेरह वाई, आत्माज बराबर तेरह एक्स एंड तेरह वाई, ठीक है। अब हमको बताइए इसका LCM दे रखा है कितना, अच्छा the product of two number is सड़सठ सौ साठ। अब लो इसका प्रोडक्ट कर दो तो तेरह एक्स इंटू तेरह वाई बराबर कितना है, सड़सठ सौ साठ है। ये क्या प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर है, तेरह एक्स इंटू तेरह वाई बराबर सड़सठ सौ साठ है। आप यहाँ से जल्दी से एक्स इंटू वाई निकाल लीजिए। अब बोले गुरुजी एक्स इंटू वाई कैसे निकलेगा, तो तेरह से काट दो, एक बार इस तेरह से काटो, तो तेरह से काटोगे तो कितनी बार में, तेरह पच्चीस पैंसठ, तेरह दूना छब्बीस। अब तुम इस लाल कलम से तेरह से काट दो, कितना आ गया चालीस। तो एक्स इंटू वाई का वैल्यू कितना आ गया चालीस। अब दूसरा इक्वेशन तो दिया ही नहीं हुआ है। अब देखो एक्चुअली ये जो आया एक्स इंटू वाई बराबर चालीस, अब दूसरा इक्वेशन होता तब तो हम एक्स वाई का मान सब देखते। यहीं से वीडियो का एक अलग पार्ट का शुरुआत होता है। अगला तीन चार सवाल इसी पे डिपेंड करेगा। एक्स इंटू वाई का वैल्यू कितना आ गया, चालीस आ गया। अब समझो यहाँ से नंबर ऑफ पेयर्स ढूंढना। अब तुम अपने मन से एक्स और वाई का वैल्यू मानते जाओ और काम होते जाएगा, देखना। लेकिन उसमें भी एक तरीका है, मैं आपको सिखाऊंगा, थोड़ी देर में ही सिखा दूंगा। अभी देखो एक्स इंटू वाई आपका चालीस है, तो देखिए अगर हम एक्स को वन मानेंगे तो वाई का वैल्यू कितना होगा, चालीस होगा। अरे हाँ है ना, एक्स इंटू वाई चालीस है, एक्स में की जगह वन मानेंगे तो एक में किससे गुने कीजिए चालीस आएगा, चालीस आएगा जी। आइए अगर हम देखते हैं एक्स जो जो कटेगा वो सब डाल रहे हैं। अगर हम एक्स का वैल्यू दो मानेंगे तो वाई का वैल्यू कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा। हाँ या ना, अगर एक्स एक दो मानेंगे तो दो को पट्टी ले जाएंगे, दो से डिवाइड कर देंगे तो बीस आ जाएगा। तीन मानेंगे तो चालीस बटा तीन देखो वो गलत है, ये नंबर से नंबर फ्रैक्शन में नहीं होता। तब आप देखिए चालीस का अगला फैक्टर कौन है जी, चार है, यस है। तो अब अगर हम x बराबर चार मानेंगे तो y का वैल्यू कितना आएगा, दस आएगा। आया समझ में? अगली बार अगर हम x का वैल्यू पाँच मानेंगे तो y का वैल्यू कितना आएगा, आठ आएगा। यस सर। अगली बार अगर हम x का वैल्यू छः, छः नहीं कटेगा ही नहीं। अब देखो ना, अब तुम अगर x का वैल्यू अगली बार अब देखो, अगली बार अब तुम्हारा आठ आएगा तो x का वैल्यू आठ मानोगे तो y पाँच आएगा। अब रिपीट करना शुरू कर जाएगा। अरे हाँ या ना, देखो x बराबर पाँच जैसे मानेंगे, x बराबर पाँच, x बराबर आठ मानेंगे और y बराबर पाँच मानेंगे, तो ये क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये रिपीट करेगा। यहाँ से क्या हो गया जी, रिपीट करेगा, तो रिपीट करने वाले से हम नहीं लेंगे, बिना रिपीट करने वाले तक लेंगे और कोशिश करेंगे इसमें कोई पेयर ना छूटे। अब देखिए यहाँ ये चार पेयर बना तो आपका आंसर चार नहीं होगा, देखो देखो <laughs> देखो तुमसे क्या पूछा है, समझना, घबराना मत। ऐसे कितनी जोड़ी बनाई जा सकती, ऐसे कितनी जोड़ी बनाई जा सकती है। तो देखिए आपके हिसाब से एक्स का दो, एक्स एक दो चार पाँच है, मतलब चार जोड़ी बन सकता है? नहीं। अब सर देखो जहां जहां प्राइम नंबर है ना वही जोड़ी बनेगा। क्यों? अभी तुमको सिखाएंगे, जहां जहां प्राइम नंबर है वही जोड़ी बनेगा। एक्स वन मतलब प्राइम नंबर का ही है। देखो एक्चुअली हम प्राइम नंबर ये कहना चाह रहे, थोड़ा सा मिस मतलब बोलते हैं ना जवान फिसल गई। देखो हम ये कहना चाह रहे हैं वैसे नंबर को ढूंढो, वैसे पेयर को ढूंढो जिसमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, क्योंकि अगर उसमें कोई कॉमन फैक्टर आएगा ना, अगर उन दोनों में कोई कॉमन फैक्टर आएगा ना, तो वो HCF ही चेंज कर देगा, वो HCF ही चेंज कर देगा। अभी देखना, अभी हम तुम्हें दिखा देंगे। अब तुम्हें देखो ना, एक और चालीस में कोई कॉमन फैक्टर है? यस सर, नो सर, एक और चालीस में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, तो मेरा ये पेयर बनेगा। दो और बीस में कॉमन फैक्टर है, दो है, तो HCF ही बदल जाएगा। चार और दस में कॉमन फैक्टर दो है, तो ये भी बदल जाएगा। पांच और आठ में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, मतलब ये अपना आंसर होगा। अपना कितना पेयर होगा जी? अपना आंसर होगा दो pair. That is option number A, that is option number A. आ अब लौट चले। अब बोलो गुरुजी ऐसे हम कैसे समझे? आप दो और दो और बीस मतलब एक्स बराबर दो, वाई बराबर बीस, एक्स बराबर चार, वाई बराबर, इसको कहीं क्यों छोड़े? आओ देखो एक्चुअली हमने क्या किया, हम एक एक नंबर आपको लेके समझाते हैं, एक क्यों लिए और एक क्यों नहीं लिए हैं, ठीक है। आओ हम लोग दो पेयर ऐसे बनाते हैं, क्यों लिए, क्यों लिए, क्यों नहीं लिए, दोनों का एक्सप्लेनेशन आपको हम दे देंगे। आइए पहला नंबर हमने क्या माना है, x बराबर वन और y बराबर चालीस। तो देखिए आपका नंबर हमने क्या माना था, तेरह एक्स और तेरह वाई। नंबर हमने तेरह एक्स और तेरह वाई मान रखा है। नंबर हमने क्या माना, तेरह एक्स और तेरह वाई। नंबर है आपका तेरह एक्स और तेरह वाई। और यहाँ पे एक बात आपको याद रखना, HCF कितना है जी, तेरह है। इन्हीं हर हाल में HCF तेरह, हर हाल में HCF नहीं बदलना चाहिए। यहाँ पे लिखिएगा तेरह गुने एक और अगली बार तेरह गुने चालीस, मतलब तेरह और तेरह चौके बावन। अब आप इसका एक बार HCF निकाल के देख लीजिए। तेरह और पाँच सौ बीस का अगर आप HCF निकालिएगा तो तेरह चौके बावन तो कट गया, मतलब HCF कितना आ गया, तेरह आ गया। अब हम एक नंबर तुम्हारा नहीं लिए हैं, सबसे पहला वाली देखो दो और बीस है, उसको हम नहीं लिए हैं, दो और बीस को नहीं लिए हैं, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं एक्स बराबर दो।
और y बराबर बीस नहीं लिए। अभी पता चलेगा क्यों नहीं लिए हैं, अभी समझो। तेरह एक्स है, ये सब प्रूफ समझने के लिए, आंसर तो आ चुका है। तो तेरह गुने एक्स, एक्स की जगह पे दो है और y के जगह पे कितना है, बीस है। तो तेरह दूना कितना आ गया, छब्बीस, और तेरह बीस दो सौ साठ। अब हम यहाँ पे देखते हैं छब्बीस और दो सौ साठ का HCF कितना आता है। तो छब्बीस और दो सौ साठ का अगर आप HCF निकालिएगा तो छब्बीस ढाई दो सौ साठ जो कट गया वही HCF आता है। क्या ये HCF तेरह है क्या? नहीं है ना, HCF बदल गया। क्यों बदला? क्योंकि x बराबर दो और y बराबर चालीस में कॉमन फैक्टर दो है, तो HCF को दो गुना बढ़ा देगा। अब आ रहा है समझ में? तो हम ऐसे नंबर ढूंढे हैं, हम ऐसे पेयर ढूंढे हैं जो जिसमें आपस में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। अगर आपस में कॉमन फैक्टर नहीं है तो HCF को वो चेंज नहीं करेगा। आया समझ में आपको? यस सर, अब समझ में आया। तो अपना कौन कौन आंसर है? एक तुम्हारे x बराबर वन, y बराबर चालीस, एक पेयर ये बन गया, x बराबर पाँच, y बराबर आठ, दूसरा पेयर वो बन गया, और जहां से रिपीट होना शुरू होगा उसको वहां पे काट देंगे। गुरुजी अब हमको समझ में आ गया, ऐसा सवाल बहुत समस्या करता था, अब तो हम खरे बना देंगे इस सवाल को। और देखो अगर खरे बना दोगे इस सवाल को तो लेट के इस सवाल का जवाब दो। और देखो भाई सवाल नंबर सब हम साथ साथ हैं। सवाल क्या लिखा है दोस्त, the sum of the two numbers is बारह सौ चौबीस and HCF is अड़सठ, then find the number of pair satisfying the above condition. कोई देखिए अभी हमने क्या बोला, ऐसे सवाल का आत्मा कहाँ छुपा है जी, HCF में। ये क्या है जी, आपका आत्मा है। अगर आत्मा है तो दो आत्मा का मिलन के लिए नंबर हम मान लेंगे, लेट नंबर्स बराबर अड़सठ एक्स एंड अड़सठ वाई। आपका नंबर क्या हो गया, अड़सठ एक्स और अड़सठ वाई। यहाँ सम ऑफ द नंबर्स दे रखा है, कोई कोई दिक्कत नहीं है। हम यहाँ पे लिख देते हैं अड़सठ एक्स प्लस अड़सठ वाई बराबर कितना है जी, बारह सौ चौबीस है। हम यहाँ से अड़सठ कॉमन लेके और हम एक्स प्लस वाई बराबर बारह सौ चौबीस डिवाइडेड बाई अड़सठ तो लिख सकते हैं। अरे बोलो हाँ या ना, अड़सठ को जरा प्यार से लिख लें, यस सर। अब हम यहाँ से x प्लस वाई का वैल्यू लाएंगे, अड़सठ से काट दीजिए, अड़सठ है कम अड़सठ, इधर बत्तीस है बाईस बावन, बावन कितना चौबीस आ गया, तो अड़सठ से आठ बारह में कट जाएगा, मतलब कहीं ना कहीं x, x प्लस वाई का वैल्यू कितना आ गया, अठारह आ गया। X प्लस वाई का वैल्यू कितना आ गया दोस्त, अठारह आ गया। अब हमको बोल रहा है then find the number of pair satisfying the above condition. अब वही काम करना होगा, यहाँ पे यहाँ प्रोडक्ट नहीं है, यहाँ प्लस में अठारह है, यहाँ x प्लस वाई अठारह है, तो हम पॉसिबल वो पेयर लिख लेते हैं क्या क्या हो सकता है वैल्यू, और उसमें से देख लेंगे कौन किसमें कोई भी फैक्टर नहीं है, जहां कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होगा वही सब अपना पेयर होगा। आइए और काम को शुरुआत करते हैं। रुक जाइए, प्यार से लिखने हैं। अब देखो अगर x बराबर वन होगा तो y बराबर कितना होगा, सत्रह होगा। यस सर। अगर x बराबर दो होगा, आप बोलते रहिएगा y बराबर सोलह होगा। अगर x बराबर तीन होगा तो y बराबर पंद्रह होगा। अरे हाँ या ना, x बराबर चार होगा तो y बराबर चौदह होगा। यहाँ प्रोडक्ट नहीं है, यहाँ क्या है जी, सम है। अरे समझ में आ रहा है, x का वैल्यू अगर वन डालेंगे तो ए वन प्लस वाई बराबर एटीन, तो y बराबर सेवनटीन। यस सर, अब समझ में आया। किसी किसी को नहीं भी समझ में आता कोई बात नहीं। आगे देखिए, अगली बार अगर x बराबर अगर पाँच लिखिएगा तो y बराबर कितना आ गया, तेरह आ गया। अगर x बराबर छः लिखिएगा तो y बराबर कितना आ गया, बारह आ गया। अगर x बराबर सात लिखिएगा तो y बराबर कितना, ग्यारह आ गया। अगर x बराबर आठ लिखिएगा तो y बराबर कितना आ गया, दस आ गया। और अगर x बराबर नौ लिखिएगा तो y बराबर भी कितना, नौ हो जाएगा। और मान लीजिए, देख रहे हैं, देख रहे हैं, और अगर x का वैल्यू दस मानिएगा तो y का वैल्यू आठ हो जाएगा। और यहाँ से रिपीट होना शुरू हो गया। देखो ना x बराबर, देखो एक बार दस और आठ का पेयर आया है ना, देखो ना आ, ये वाला अभी बता रहे, ये वाला और ये वाला पेयर देखो रिपीट करना शुरू कर गया ना। और जैसे रिपीट करना शुरू करेगा, हमने आपको बताया वहां से काट दीजिए। क्यों? क्योंकि ये क्या कर रहा है जी, ये यहाँ से रिपीट कर रहा है। आइए अब जितना पेयर बना है ना उसमें हम ढूंढते हैं, उसमें हम ढूंढते हैं किसमें किसमें कॉमन फैक्टर नहीं है। आइए एक और सत्रह में कोई कॉमन फैक्टर नहीं दिया, अपना आंसर ला सकता है। दो सोलह में दो कॉमन फैक्टर है, तीन पंद्रह में तीन कॉमन फैक्टर है, चार चौदह में दो कॉमन फैक्टर है, पाँच तेरह में कॉमन फैक्टर नहीं है, छः बारह में छः कॉमन फैक्टर है, सात ग्यारह में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, आठ दस में दो कॉमन फैक्टर है, नौ नौ में नौ खुद कॉमन फैक्टर है। मतलब अपना आंसर कितना आ गया, एक। अपना आंसर कितना आ गया, एक पेयर, यहाँ से दूसरा पेयर और यहाँ से तीसरा पेयर। देयरफॉर अपना आंसर कितना होगा, थ्री पेयर्स। अरे हाँ या ना? और यही तुम्हारे सवाल का जी सुंदर सा जवाब है ए। और ए का मतलब क्या है जी, आ अब लौट चलें। अरे हाँ या ना? हमें लगता है आपको हम पूरा का पूरा समझा पाए हैं तो कैसे कैसे क्या होगा, कैसे कैसे क्या नहीं होगा। ठीक है, सवाल का आत्मा कहाँ छुपा होता है, HCF पे। जैसे HCF पता चल गया सब काम हो गया। वहां से हम दो आत्मा मान लेंगे। आत्मा में जो भी दिया, कभी प्रोडक्ट देगा कभी प्लस देगा, तो प्लस करवा दो, प्रोडक्ट करवा दो, डिफरेंस करवा दो, जो भी करवाना है सो करवा दो। ठीक है प्यारे भाई, चलिए।
आगे बढ़ते हैं। अब देखो अगला सवाल बहुत ही प्यारा सवाल है और इस सवाल को मैं थ्री स्टार दे दूं। थ्री स्टार का मतलब ये है कि कॉन्सेप्ट भी इसका प्यारा है और पेपर में ये सवाल थोड़े से कम आते हैं लेकिन अक्सर पूछे जाते हैं। लेकिन ये सवाल का कॉन्सेप्ट बहुत पुराना है और बहुत प्यारा है। देखिए सदियों से करोड़ों बार ये सवाल पूछे जा चुके हैं। देखो the sum of the two numbers is 1215 and HCF is इक्यासी। If numbers lie between 500 and 700 then the sum of the reciprocals of the numbers. तो रुक जाओ, तो मैं डायरेक्ट यही सवाल लिख दिया क्या? हाँ हमें लगता है ना, अच्छा कोई बात नहीं, अगला वाला सवाल है ना, अगला वाला सवाल कोई बात नहीं, चलो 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 कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। यहीं से एक्चुअली सवाल हेरा फेरी होगा। पहले इस सवाल को आठ को नौ के स्थान पे लिखते, नौ को आठ के स्थान पे लिखते। देखिए क्लास भी अरेंज करना आसान काम नहीं है, तो पूरे वीडियो का सार पता करके रखना होगा। अच्छा इसको पहले करवाएंगे, इसको बाद में करवाएंगे। तो गुरुजी नौ नंबर सवाल ही पहले करवा देना, नहीं आठ ही करवाएंगे। अगर सवाल नंबर आठ है तो उसको वहीं पे पटक के कल्याण करेंगे इसका। आइए देखिए, देखिए the sum of the two numbers is 1215 and their HCF is इक्यासी, if the numbers lie between वगैरह वगैरह। अभी देखो, अभी हम तुमको बताएं हैं ऐसे सवाल का आत्मा बताओ कहाँ छुपा होता है, तो HCF में छुपा होता है। और यही क्या है जी सवाल का आत्मा। यस सर, गुरु जी थोड़ा नीचे कर लीजिए ना, तब ना पूरा आत्मा दिखेगा। यस सर, अब मान लेते हैं लेट आत्माज, मतलब लेट नंबर्स बराबर कितना कितना मान ले, इक्यासी एक्स एंड इक्यासी वाई, इक्यासी एक्स एंड इक्यासी वाई। और दिया हुआ है sum of the two number. अच्छा पुराना ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है, एक्चुअली पूरा पुराना कॉन्सेप्ट है। इक्यासी एक्स प्लस इक्यासी वाई बराबर कितना दिया हुआ है, बारह सौ पंद्रह दे रखा है। आप यहाँ से अगर इक्यासी कॉमन ले लीजिएगा तो इक्यासी को ऊपर टी भेज दीजिएगा तो बारह सौ पंद्रह बटे इक्यासी, और इक्यासी से अगर आप इसको काटिएगा तो कहीं ना कहीं इक्यासी के पहाड़ा में इक्यासी एकम इक्यासी, चालीस इक्यासी पंचे चार सौ पाँच, मतलब कहीं ना कहीं एक्स प्लस वाई और एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना आ गया पंद्रह, एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना आ गया पंद्रह। अब बोला अगर नंबर्स, अगर दोनों नंबर्स 500 और 700 के बीच में लाई करता है, मतलब दोनों नंबर 500 और 700 के बीच में लाई करता है, मान लो 515 हो जाए 520 हो जाए, तो कहीं ना कहीं 500 700 के बीच में लाई करता है। Then find the sum of the reciprocals of the number. तो भाई रे अभी तक तुमको जितना सिखाए सब पूछ रहा है इसमें। Then find the sum of the reciprocals of the number, मतलब वो दोनों नंबर निकाल लो, उसको पलट दो, दोनों को जोड़ दो, टिक लगा दो, ऑप्शन नंबर ए होगा। ऐसे कैसे आपको याद है? अरे स्वाभाविक है, सवाल हम सेट किए हैं तो हमको याद भी होगा। और ये सवाल SSC CPO 13 दिसंबर 2019 को पूछा गया और ऐसे सवाल अपने पेपर में भी आते हैं खूब। आओ देखो x प्लस वाई पंद्रह, तो पहले x और y का पॉसिबल पेयर बताना होगा। अरे बोलो हाँ या ना।
अगर x प्लस वाई पंद्रह है, आइए ढूंढते हैं x और y का क्या क्या वैल्यू आ सकता है। एक बार अगर x का वैल्यू वन आएगा तो y का वैल्यू कितना आएगा, चौदह आएगा। X का वैल्यू अगर दो आएगा तो y का वैल्यू कितना आएगा, तेरह आएगा। अगर x का वैल्यू तीन आएगा तो y का वैल्यू कितना आएगा, बारह आएगा। अगर x का वैल्यू चार आएगा तो y का वैल्यू कितना आएगा, ग्यारह आएगा। अगर x का वैल्यू पाँच, अरे आप समझ रहे हैं ना, y का वैल्यू दस आएगा। अगर x का वैल्यू खष्ट आएगा तो y का वैल्यू नव आएगा। अगर x का वैल्यू सप्त आएगा तो y का वैल्यू अष्ट आएगा। और अगर मान लो x का वैल्यू जैसे आठ आएगा रिपीट हो जाएगा, और रिपीट हो जाएगा तो उसको लिखेंगे ही नहीं। आया समझ में? अब अब तो सबसे पहले वो ढूंढते कौन कौन पेयर हो सकता है। देखिए एक और चौदह में कोई कॉमन फैक्टर नहीं, ये होगा। अच्छा दो और तेरह भी होगा ना, क्योंकि दो और तेरह में भी कोई कॉमन फैक्टर नहीं, तीन बारह में कॉमन फैक्टर है, चार ग्यारह में कॉमन फैक्टर नहीं है, पाँच दस में कॉमन फैक्टर है, नौ नौ में कॉमन फैक्टर है, सात आठ में कॉमन फैक्टर नहीं है। मतलब कहीं ना कहीं इसका चार पेयर हो सकता है, लेकिन चारों पेयर नहीं पूछा है, बोला है इसके जो नंबर है वो कहीं ना कहीं, इसके जो नंबर है वो कहीं ना कहीं 500 से लेके 700 के बीच में लाई कर रहा है। इसके जो नंबर है वो कहीं ना कहीं 500 से लेके 700 के बीच में लाई कर रहा है। और नंबर्स आपका कितना है, नंबर्स आपका कितना है, इक्यासी एक्स एंड इक्यासी वाई है। और नंबर कितना है जी, इक्या, अरे देखो ना, तुम्हें भूल गए क्या अभी, नंबर इक्यासी एक्स इक्यासी वाई माने थे ना, इक्यासी एक्स और इक्यासी वाई माने। अब देखिए भाई, तो अब आप बोलेगा गुरुजी आप एक्स और वाई का वो वैल्यू सब डालिए और देखिए कहाँ दोनों नंबर 500 और 700 के बीच में आता है। अगर पहला नंबर ही पुट करोगे तो इक्यासी में इक्यासी है तो 500 से कम हो गया, दूसरा पे जाओ इक्यासी से एक सौ बासठ वो कम हो गया, इक्यासी चौका तीन सौ बत्तीस, तीन सौ कितना होता है, अस्सी चौके तीन सौ बीस, तीन सौ चौबीस हो गया, वो होगा नहीं। तो तुम्हारा अंतिम पेयर बचा एक्स बराबर सेवन वाई बराबर एट। रख के देखो, रख के देखो, एक्स बराबर सेवन एंड वाई बराबर एट रख के देखो, एक बार चेक कर लो, इक्यासी गुने सात और इक्यासी गुने आठ, एक बार देख लो, तब सात एकम सात, आठ सौ छप्पन, हाँ पाँच सौ से ज्यादा आ गया, आठ एकम आठ, अठी चौसठ, हाँ सर सात सौ से कम भी आ गया। मतलब यही वो नंबर है जो हमें चाहिए, लेकिन ये नहीं चाहिए इसके रिसिप्रोकल का सम चाहिए, ये नहीं चाहिए इसके रिसिप्रोकल का सम चाहिए। तो देखो आंसर हम यहाँ भी, यहाँ भी ट्विस्ट है। अब एक बटे पाँच सौ सड़सठ नहीं लिखेंगे, एक बटे इक्यासी गुने सात लिखेंगे और एक बटे इक्यासी गुने आठ लिखेंगे। अब बता दोनों में एक बटे इक्यासी कॉमन है, तो इस अब हाँ सर, अरे सर हम तो इसका फिर LCM में निकाले लगते हैं।
अब आइए एक बटे इक्यासी, अगर आप इसको कीजिएगा तो ऊपर में आठ सात पंद्रह आएगा और नीचे में आठ सात छप्पन आएगा। काटिएगा पीटिएगा तो तीन से कितनी बार में, सात बार में, तीन से कितनी बार में, सत्ताईस बार में, पाँच ऊपर, सत्ताईस छः के एक सौ बासठ के दो, हाथ में चौदह, सत्ताईस पचे एक सौ पैंतीस और चौदह, एक सौ पैंतीस और चौदह कितना होगा हो, एक सौ उनचास। एक बार चेक कर लो। अरे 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 सत्ताईस एक एक सौ बासठ होगा ना, तो एक सोलह हो गया ना। अरे देखो सावधानी हटी दुर्घटना घटी। सत्ताईस एक एक सौ बासठ के दो हाथ में सोलह, सत्ताईस पचे पैंतीस और पैंतीस से सोलह एक सौ इक्यावन। तो आपका आंसर कितना आ गया, पाँच बटे पंद्रह सौ बारह। देखो कोई ऑप्शन, सर एक काम कीजिए ना, पाँच से पाँच काट दीजिए ना भाई, एक बटे एक सौ बारह, अबे पाँच से पाँच कैसे कटेगा भाई, तो पाँच बटे एक सौ बारह, पाँच बटे पंद्रह सौ बारह, पाँच बटे पंद्रह सौ बारह। देखो है कोई option, yes sir, option number A पाँच बटे पंद्रह सौ बारह। क्या तुम्हें आया समझ में? अरे हाँ है ना। देखो हमने क्या किया, हमने ऐसे सवालों में सबसे पहले आत्मा के पास गए और नंबर निकाल लिया और वहां से एक्स प्लस वाई का वैल्यू ले आए। वहां से देखिए कौन कौन पेयर हो सकता है और नंबर्स हमारा 500 से 700 के बीच में चाहिए, तो हम अपना थोड़ा मन का मन का बुद्धि लगाएंगे तो आखिरी पेयर एक्स बराबर सेवन वाई बराबर एट सेटिस्फाई करेगा। अगर वाई बराबर, अच्छा ये इक्यासी वाई है ना, तो थोड़ा प्यार से लिख दो। हम्म, भाई आपको सब पता था, मैंने लिख दिया क्योंकि अच्छा दिख रहा था ना। देखो आज हम राइटिंग बना बना के लिख रहे हैं। <laughs> अब धीरे धीरे राइटिंग बनेगा इस पे, क्योंकि बोर्ड और यहाँ अंतर होता है ना। आइए तो यहाँ से आगे आपका वैल्यू आपको पता चलेगा, जो नंबर अगर आपको उसके रिसिप्रोकल का सम बताना था तो बता दिए आप। आइए दोस्त अगले सवाल पे एंट्री मारिए, और अगला सवाल पेपर में अक्सर आया है और ये सवाल पेपर में करोड़ों बार आया है, करोड़ों बार आया है। देखो और ये सवाल देखो ना, सीजीएल 2018 टायर टू में हमारे मेंस में आ रखा है। हम सबसे पहली बार मेंस 2018 का मेंस दिए थे और 18 के मेंस में हमारे नंबर 187.5 थे 11 सितंबर वाले पेपर में, और ये 11 सितंबर वाले पेपर का है, है ये सवाल उसी पेपर का है। आइए, the HCF of two numbers is 21 and their LCM is 221 times the HCF. If one of the number lie between 200 and 300, then find the sum of the digits of the other number. अभी देखो बनेगा कैसे सवाल, बात को समझना। एल सी HCF तुम्हारा दिया हुआ है 21। इस सवाल को बनाने का जो मैं तरीका बताऊंगा वो समझना, वीडियो पॉज करके खुद मत बनाओ। देखो HCF कितना दिया हुआ है, HCF दिया हुआ है 21 और LCM बोला हुआ है कितना, LCM को अच्छे से लिखते हैं। LCM बराबर है 221 टाइम्स द HCF, मतलब 221 गुने 21। ये बोल रहा है कहानी 221 गुने 21, इतना टाइम से इसका LCM। अब देखो एक नंबर है वो 200 से 300 के बीच में लाई कर रहे तो दूसरा नंबर आपको बताना है, अगर वो पता चल जाएगा तो उसके सारे डिजिट का सम बता देना, कोई बड़ा बात नहीं। अभी हमने आपको कुछ देर पहले बताया था, समझना।
First number into second number बराबर LCM इंटू HCF कर लीजिए या HCF इंटू LCM ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, जो मन है वो पहले लिखाएगा, HCF इंटू LCM, ठीक है ना। आइए अभी देखिए फर्स्ट नंबर और सेकेंड नंबर है, तो हम यहाँ पे देख लेते हैं, आप नहीं भी लिखेंगे तो फिर भी चलेगा। First number into second number बराबर HCF, HCF कितना है प्यारे भाई, 21 है, और LCM कितना है, 221 गुने 21 है। और देखो ये जो पहला नंबर है ना दोस्तों, पहला नंबर 200 से 300 के बीच में लाई कर रहा है, पहला नंबर है वो तुम्हारा 200 से 300 के बीच में लाई कर रहा है। इधर देखो ये जो तुम्हारा पहला नंबर है ना, ये कहीं ना कहीं 200 से लेके वेट 200 से लेके 300 के बीच में लाई कर रहा है। मैं तुम्हें हर बात समझा रहा है यहाँ पे, आ गया तुम्हारा आंसर आ चुका है, समझो। अभी देखो, अब देखना दो नंबर होगा, दो नंबर का प्रोडक्ट कितना आ गया, इक्कीस गुने दो सौ इक्कीस गुने इक्कीस। अब समझो वो जो दोनों नंबर होगा ना, वो कहीं ना कहीं अपने HCF का मल्टीपल होगा। वो जो दोनों नंबर होगा वो कहीं ना कहीं अपने HCF का मल्टीपल होगा। तो तुम वहां वो सब मत मानना, जो हम बताएंगे वो समझना। तो देखो इधर वाला इक्कीस और उधर वाला इक्कीस को मत छेड़ो, दोनों को इक्कीस को रखने तो दोनों इक्कीस से दोनों नंबर पे के आसपास चले जाना। ये जो 221 है ना, इसको तोड़ दो, ये देखो तो किसका प्रोडक्ट है, ये देखो तो किसका प्रोडक्ट है, ये देखोगे ना तो दो चार एक पाँच कहीं ना कहीं सात से कट रहा है, सात एक नहीं नहीं सात से नहीं कटा, तेरह से कट रहा है। तेरह से देखो, तेरह से काट के देखो, तेरह एकम तेरह नौ तेरह सत्ते इक्यानवे, मतलब तेरह गुने सत्रह बार में कटा। और ये दोनों प्राइम नंबर है। हो सकता था और भी नंबर यहाँ पे टूटते, हो सकता है इवन नंबर में टूट रहा होता, तो हम देखते कैसे क्या सिस्टम बनता है। इधर आइए देखिए, अब देखना तो एक बार तुम एक इक्कीस को इस तेरह के पास ले जाओ और इस इक्कीस को इस सत्रह के पास ले जाओ और तुमको दोनों नंबर पता चल जाएगा। क्यों देखो दोनों इक्कीस को क्यों रखे हम, क्योंकि तुमको पता है ना दो नंबर है और दोनों नंबर का HCF इक्कीस है, तो दोनों नंबर में इक्कीस इक्कीस का मल्टीपल होगा। तो दोनों इक्कीस को एक साइड रख दिए और बीच वाले दो सौ इक्कीस को तोड़ दिए। ठीक है, देखते हैं यहाँ पे इक्कीस गुने तेरह कितना आता है। इक्कीस गुने तेरह लिखिएगा तो कहीं ना कहीं कितना आएगा मेरे भाई, तेरह एकम तेरह के तीन हाथ में एक, तेरह दूना छब्बीस एक सत्ताईस, ये दो सौ तिहत्तर आ गया। यस सर, ये दो सौ से तीन सौ के बीच में मतलब एक नंबर तो मिल गया, दूसरा वाला नंबर वही होगा। सत्रह एकम सत्रह के सात हाथ में एक, सत्रह दूना चौंतीस, एक पैंतीस, सत्रह एकम सत्रह के साथ हाथ में एक, सत्रह दूना चौंतीस और एक पैंतीस। अब देखो ये जो नंबर है, ये जो नंबर है ये दो सौ तिहत्तर, ये इस ब्रैकेट में लाई कर जाएगा दो सौ से तीन सौ में, मतलब ये तुम्हारा फर्स्ट नंबर हो गया और ये तुम्हारा क्या हो गया जी, सेकंड नंबर हो गया। आया समझ में? अब देखो तुमसे क्या पूछा है, तो दूसरी संख्या का योग बताइए। तो बताइए दूसरी संख्या जो है वो दूसरी संख्या कितना है आपका, तीन सौ संतावन और इसका योग बताना है तो तीन प्लस पाँच प्लस सात, सात पाँच बारह तीन पंद्रह। देखो तो कोई ऑप्शन है क्या? Option number B, B for बाजीगर। आया समझ में आपको? ये सबसे एडवांस मेथड था सवाल। HCF दिया हुआ है इक्कीस और LCM दिया हुआ दो सौ, LCM दिया हुआ two twenty one times of the HCF, वो आ गया। अब हमको एक नंबर का रेंज दिया हुआ और दूसरा नंबर बताना था। अरे तो first number into second number बराबर HCF into LCM, LCM into HCF। तो देखिए आपको दोनों जगह दो साइड भी इक्कीस इक्कीस है, तो ये जो बीच में दो सौ इक्कीस है उसी को तोड़ दो, तो वो जो टूट के आया ना, और एक्चुअली हम दोनों साइड इक्कीस को इसलिए घेरे ना क्योंकि दोनों नंबर का HCF इक्कीस है, मतलब दोनों कहीं ना कहीं इक्कीस का मल्टीपल होगा, तो जो बीच में जो टूटेगा ना उस दोनों के इक्कीस को भेज देंगे, आंसर आ जाएगा। हो सकता था और भी पेयर बन सकता था, दिमाग लगाइएगा हो जाएगा। प्रीवियस ईयर में दिया हुआ है, थोड़ा सा दिमाग लगाना ऑटोमेटिक सारा काम हो जाएगा। चलो एक सवाल तुम्हारे प्रैक्टिस के लिए दिया हुआ है, और देखो सवाल नंबर दस जो बहुत ही शानदार है कि तुम्हें बनाना है। अभी देखो, अब देखो सवाल नंबर दस क्या है। The HCF of two numbers is 25 and their LCM is 65 times the HCF. If one of the number lie between 300 and 400, then find the sum of the digits of the other. अरे सर तो सब वही सवाल है, पिछले वाला सवाल है, बस खाली अब डेटवा चेंज किए हैं। देखिए कैसे बनेगा आपका। आपका HCF कितना दिया हुआ है प्यारे भाई, HCF दिया हुआ है आपका 25 और ये जो LCM है वो कितना है पैंसठ टाइम्स ऑफ HCF, मतलब पैंसठ गुने पच्चीस। एक नंबर है वो 300 से 400 के बीच में, तो वो दिमाग में आपको रखना है, बार बार नहीं लिखना है। और आप यहाँ पे देख लीजिए फर्स्ट नंबर इंटू, अच्छा फर्स्ट नंबर लिख देते हैं, first number into second number बराबर LCM into HCF, HCF into LCM, कोई दिक्कत नहीं। तो 25 गुने पैंसठ गुने पच्चीस, सर दोनों साइड वाला 25 को तो नहीं छेड़ेंगे छाड़ेंगे, इस पैंसठे को तोड़ देते हैं तो गुरुजी कहीं ना कहीं पाँच गुने तेरह होगा, ठीक है। एक बार हम इधर लेके चलते हैं और एक बार हम इसको इधर लेके चलते हैं। एक नंबर आ गया पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और एक नंबर आएगा पच्चीस बार है तीन सौ, मतलब तीन सौ पच्चीस। देखिए तो एक नंबर आपको बोला हुआ है जो तीन सौ से चार सौ के बीच में है, मतलब ये नंबर क्या है तीन सौ से, ये नंबर जो क्या है ये तीन सौ से लेके चार सौ के बीच में है। ये क्या है आपका तीन सौ से लेके चार सौ के बीच में है, मतलब यही आपका क्या आ गया जी, सेकेंड नंबर आ गया। और आपको बोला sum the digits of the other number, other number के बारे में, और अदर नंबर कितना आ गया एक सौ पच्चीस, इसके डिजिट का सम एक प्लस दो प्लस पाँच, तो पाँच दो सात एक आठ, यही आपके सवाल का क्या है जी।
आया समझ में? जैसे देखो समझाने में उतना समय लगता है, बनाने में जब हम सवाल बनाते हैं तो उतना समय नहीं लगता है। आई होप हमें लगता है यहाँ तक आपको बहुत मजा आ रहा होगा। मैं कोशिश की आपको एक एक बात समझा दूं, छोटी छोटी बातों को आपको दिमागों में घुसा दूं, ताकि दिमागों नहीं दिमाग में घुसा दूं। दिमाग तो एक ही होता है ना गुरु जी, ऐसा नहीं, दिमाग का तीन पार्ट होता है ना, जो ब्रेन है उसका तीन पार्ट होता है सर। अच्छा चलो हम बायोलॉजी नहीं पढ़ा रहे हैं, हम बस यही मान रहे हैं आपका दिमाग एक एक आदमी का दिमाग है। अब बुरा क्यों मान रहे हैं गुरु जी, हम तो बायोलॉजी में ऑनर्स किए, कोई बात नहीं, हमें बस इतना ही आता है जो हमारा ब्लड ग्रुप भी पॉजिटिव है बायोलॉजी। देखो क्या है, find the least number which, अब यहां से तुम्हारा एक दूसरा अध्याय शुरू होता है जहां LCM HCF जो हम लोग बचपन में पढ़ते थे वो, लेकिन इसके बाद भी छह सात सवाल है ना, इतने प्यारे प्यारे सवाल है, इतने बार आ रखे ना, आपको मन है देखो ऐसे ऐसे स्किप करके देखिए ना कैसे कैसे सवाल है, फिर उसका आप सोल्यूशन देखिए कितना मजा आएगा। बहुत मस्त मस्त सवाल अभी बचे हुए वीडियो में। अब दूसरा हिस्सा वीडियो को शुरू किया जाए, लेकिन हम तो कंटिन्यू बोल रहे हैं, लेकिन तुम तो बीच में तीन चार बार पानी पी लिए होगे, सजनी का मैसेज आया होगा, वो सजनी के दिन बिला बिना दिल माने ना। गुरु जी कुछ नहीं है वैसा, हम तो वो शादी के प्रथा पे सर बैठे हुए हैं, एक वही अंतिम ऑप्शन है जिससे हमारे सजनी का मिलन हो सकता, वरना सर हमें तो कोई भाव ही नहीं। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। इधर देखो, find the least number which when divided by पंद्रह अठारह एंड छत्तीस leaves remainder seven in each case. बहुत आसान है, बोल रहा वो सबसे छोटी संख्या क्या है जिस जिसको अगर हम पंद्रह अठारह और छत्तीस से डिवाइड करें तो रिमाइंडर सात आएगा। देखिए जब भी ऐसा बात है इसका मतलब वो जो नंबर है होगा ना, देखो सात पहले भूल जाओ, एक ऐसा नंबर बताना है जो पंद्रह अठारह छत्तीस तीनों से कटे। सबसे पहला वो नंबर निकालो पंद्रह अठारह छत्तीस तीनों से कटे, वो नंबर आपको LCM से आएगा और उसमें सात जोड़ दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां तक तो कट जाएगा और एक्स्ट्रा सात तीनों में रिमाइंडर बच जाएगा। यस सर। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, पंद्रह अठारह और छत्तीस का आप क्या निकाल लीजिए LCM. दुनिया जानता है अगर छोटा नंबर है तो पंद्रह अठारह छत्तीस का LCM कितना होगा जी, एक सौ अस्सी होगा, सिंपल बात है। इसका क्या आ गया एक सौ अस्सी, तो आपका रिक्वायर्ड नंबर क्या होगा, ये एक सौ अस्सी तो इन तीनों से कट जाएगा। आप देख लो तीनों को काट के पंद्रह से बारह बार में, अठारह से दस बार में, छत्तीस से पांच बार में, तो जो आपका रिक्वायर्ड नंबर होगा उसमें तो सात रिमाइंडर आपको चाहिए, तो एक सौ अस्सी प्लस सात कितना जी, एक सौ सतासी, that is option number A. तो आपको बस समझाना था, अभी असली सवाल सब तो बाकी है प्यारे भाई, असली सवाल सब तो बाकी है प्यारे भाई। अभी देखो अगले सवाल पे एंट्री मारो, और अगला सवाल ही तुम्हारा बहुत ही खूबसूरत सवाल है, जो अभी देखिए चार पाँच महीना पहले पेपर में आया था। अच्छा एक और बात, कभी कभी बच्चे बोलते हैं सी एच एस एल का सवाल करवाइए, कभी बोलते हैं सी जी एल का सवाल करवाइए, कभी बोलते हैं सी पी ओ का सवाल करवाइए। अरे भाई ऐसा कुछ नहीं है, अगर मैं एक बार तुम्हें सवाल करवा दूं ना, उससे रिलेटेड पेपर में उतना ही सवाल आए हैं, उसके अलावा सब उसके अलग अलग टाइप से अलग अलग डेटा अलग रख के सवाल बनाए। आप ये मत समझेंगे सीपीओ के लिए अलग वीडियो आएगा, सी एस I C G L के अलग आया, सी एच एस एल के लिए अलग आया, हम आप इसी में घूम के रह जाते हैं। कुछ होता है दोस्त, ये एसएससी का पढ़ाई है, ये बैंकिंग का पढ़ाई है। अगर एक बार आपका सिलेबस खत्म हो गया, सिलेबस खत्म हो गया, एक रिलेटेड कुछ नहीं होता। आप ये मत समझे, हर एक वीडियो आपके लिए, हर एक वीडियो से ज्ञान प्राप्त कीजिए। ये सब चीज़ तो आपको मतलब जो पेड कोर्स होता है उसमें ये सब चीज़ सिखाया जाता है। मैं तो कोशिश कर आपको हर एक चीज़ बता दूं जो पेपर में अक्सर आते रहते हैं। देखिए, find the sum of the numbers between साढ़े पाँच सौ एंड सात सौ such that when they are divided by बारह, सोलह एंड चौबीस leaves remainder five in each case. देखो, find the sum of the numbers between numbers, numbers का मतलब है बहुत सारा नंबर्स होगा, उन सभी नंबर्स आपको क्या निकालना है, सम बताना है, और वो नंबर किसके बीच में लाई कर रहा है, 550 से लेके 700 के बीच में कुछ एक नंबर्स है, जिसको अगर हम 12, 16, 24 से काटे तो हर केस में 5 रिमाइंडर आएगा। तो गुरुजी इसना ऐसे सवाल को हम ऐसे समझते हैं, 12, 16, 24 के LCM निकाल लेते हैं, जो LCM आएगा देखेंगे उसका मल्टीपल, उसका मल्टीपल 550 और 700 के बीच में कौन-कौन है, और जो जो उसका मल्टीपल है उसमें अगर हम 5 5 जोड़ देंगे तो हर बार रिमाइंडर 5 5 5 ही आएगा, और फिर उन सभी नंबर को जोड़ के अपना आंसर चला आएगा। आया समझ में? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 12, 16 और 24, वेट वेट वेट, 12, 16 और 24, तो आप क्या निकालिए प्यारे भाई, LCM निकालिए। LCM कितना आएगा जी, 48 आएगा। देखो अगर तुम 48 में 5 जोड़, जोड़ दोगे तिरपन, तो भाई वो तो तुम्हारा वो नंबर आएगा जिसमें काटोगे तो तुम्हारा रिमाइंडर 5 आएगा। लेकिन बोल रहा है वो नंबर 550 से 700 के बीच में होना चाहिए, वो नंबर 550 से 700 के बीच में होना चाहिए। तो पहले 48 का वो देखो, 48 अगर कटा है ना तो 48 का दुगुना छियानवे होगा ना, वो भी 12 16 24 से कटेगा, और छियानवे में 5 जोड़ दोगे ना तो हर बार रिमाइंडर 5 आएगा। 48 गुने तीन एक सौ चौवालीस होगा, अगर 144 को तुम 12 16 24 से काटोगे तो कट जाएगा, और 144 में अगर 5 जोड़ोगे तो हर बार रिमाइंडर 5 5 और 5 आएगा। तो हमें वो नंबर 550 से 700 के बीच में सोचना है। तो मैं पहले 48 का मल्टीपल उस 550 से 700 के बीच में ढूंढूंगा, मैं 48 का मल्टीपल 550 से 700 के बीच में ढूंढूंगा। यस गुरुजी, गुरुजी 48 गुने 10 480, सर अभी तो साढ़े पाँच सौ से कम है, अगर 480 में एक बार और 48 जोड़ देंगे मतलब 528 है, वो भी 500 से कम है, मतलब 448 में एक बार और अरे 48 के पहाड़ा में 12, 48 को 12 बार गुना करेंगे तो पहली बार 550 से आगे आया। आपको कैसे पता चला? अरे 48 का मल्टीपल 550 के आसपास जाना है तो, तो दिमाग ही ना फ्रॉम मन से ही चलना होगा ना, ये तो आपको सीखना होगा ना प्यारे भाई। तो 48 गुना 10 तो 480 पास में रह गया। एक बार 48 जोड़ेगा मतलब कितना, 11 बार हो गया। एक बार और 48 जोड़ेगा तो 12वीं बार हो जाएगा। आया समझ में? चलिए तो अब हम क्या कर रहे हैं, 550 से लेके 700 के बीच में कुछ एक नंबर को ढूंढ रहे हैं और वो सबसे पहला ही नंबर कितना आएगा जी, 48 गुने 12 आएगा। अरे हाँ या ना, 48 गुने 12 आएगा। आप करके देख लो ना, 48 गुने 12 तो बारह अठे छियानवे के छह हाथ में नौ, बारह चौके अड़तालीस और नौ कितना हो बाबू, संतावन, पाँच सौ छिहत्तर आया। एक बार गुना कर लीजिए, अड़तालीस गुना छियानवे के छह हाथ में नौ, अड़तालीस एक अड़तालीस नौ संतावन, पाँच सौ छिहत्तर। ये तो पाँच सौ छिहत्तर वो नंबर है जो बारह, सोलह और चौबीस तीनों से कट जाएगा, लेकिन अगर तुम इसमें पांच जोड़ दोगे ये पाँच सौ इक्यासी आ जाएगा और रिमाइंडर अब हर बार पांच पांच आएगा। कब? जब बारह, सोलह और चौबीस से काटोगे तब। यस सर, ये पहला नंबर आया जो 550 से 700 के बीच में है। अगले नंबर के लिए हम 48 गुने तेरह से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए तेरह अठे एक सौ चार के चार हाथ में दस और तेरह चौके बावन दस कितना जी, बासठ। अरे हाँ या ना। और इसमें तुम अगर पांच जोड़ दोगे तो छह सौ उनतीस आएगा, जो कहीं ना कहीं साढ़े पांच सौ से लेके सात सौ के बीच में है। और छह सौ उनतीस को अगर तुम बारह, सोलह, चौबीस से डिवाइड करोगे तो हर बार रिमाइंडर पांच आएगा। नहीं विश्वास है तो डिवाइड करके देख लो रे भाई, क्या चाहिए अब। अब आइए सर, अभी 624 से साढ़े सात सौ जा, सात सौ जाना है तो 624 में अड़तालीस जोड़ेंगे तो छह सौ बिरानवे, छह सौ बहत्तर आएगा ना। हाँ छह सौ बहत्तर आएगा। मतलब गुरुजी अभी थोड़ा और जा सकते हैं। अब तो हम अड़तालीस गुने चौदह लिख दें तो अड़तालीस गुने चौदह तो अड़तालीस चौदह अठे एक सौ बारह के दो हाथ में ग्यारह, और चौदह चौका छप्पन, और ग्यारह कितना सड़सठ, छह सौ बहत्तर। छह सौ बहत्तर तो वो नंबर है जो बारह सोलह चौबीस से कट जाएगा, लेकिन अगर हम इसमें पांच जोड़ देंगे तो छह सौ सतहत्तर आएगा। जो जो जिसको नहीं, जो नहीं, जो कौन है, जो कौन है, कमबख्त इश्क जो वो आता था ना पहले ना नवेद वेद वाला। तो ये जो छह सौ सतहत्तर है ना, उसको अगर तुम बारह सोलह चौबीस से काटोगे तो कहीं ना कहीं रिमाइंडर हर बार कितना आएगा, पांच आएगा। और तुम्हें बोला है इन तीनों नंबर का क्या बताना है, योग बताना है। जोड़ दो, नौ एक दस, सात सत्रह के सात हाथ में एक, आठ दो दस सत्रह एक अठारह के आठ हाथ में एक, छः छः बारह, पाँच सत्रह एक अठारह, अठारह सौ सतासी। That is option number B. Yes.
अठारह सौ सतासी में तो तुम्हारे कांग्रेस का भी फॉर्मेशन हो ही गया था ना। चलिए, अरे हाँ यार ना आया समझ में। तो ऐसे छोटे सवाल, छोटे सवाल पेपर में जी आते हैं अक्सर खूब, और मैं आपको समझा दिए बहुत अच्छे तरीके से। आया समझ में आपको? मैंने क्या किया, मैंने बारह सोलह चौबीस के LCM निकाले अड़तालीस। अब अड़तालीस का मल्टीपल हम वहां ढूंढे जो पाँच सौ पचास से सात सौ के बीच में आता है, वो सब मल्टीपल ढूंढ के और उन सब मल्टीपल में अगर हम पाँच पाँच जोड़ देंगे तो हर बार रिमाइंडर पाँच पाँच आएगा, और उन सभी को नंबर का आपसे सम पूछा था, सम जोड़ दो। क्या बोलता है उसमें सबसे लार्जेस्ट नंबर क्या, तो लार्जेस्ट नंबर छह सौ सत्तर है। तुम एक बार देख लो ना, अगर छह सौ बहत्तर में अड़तालीस जोड़ोगे तो सात सौ प्लस हो जाएगा, सात सौ बीस हो जाएगा, तो थोड़ी ना होगा, कल्याण हो जाएगा भाई। आइए आइए अब सवाल नंबर तेरह, और ये दुनिया का सबसे प्यारा सवाल है, हमको तो इस सवाल से ही प्यार है। ये सवाल तुम मेरे हो, तुम जवाब खुद से निकल जाओ, तुम मेरे हो। हम सवाल को ही प्रपोज कर रहे थे, हमें सवाल से ही प्यार है। ये सवाल तुम्हारी जो आत्मा है ना, उसमें हमारी जान बसी है, और तुम खुद बोल देना हम ही तुम्हारे जवाब हैं, और हमारे जवाब ऑप्शन नंबर सी चमत्कार है। अठारह। सर आंसर हट के रखे हैं, इसका आंसर अठारह है। देखो <laughs> अभी देखो, ये मत सोचना सर बीच में पंद्रह अठारह तो आंसर अठारह है, गलत भी हो सकता है भाई। आओ देखो सवाल नंबर तेरह क्या है, what is the sum of the digits of the least number which when divided by पंद्रह अठारह एंड सत्ताईस leaves same remainder nine in each case and is completely divided by eleven. आखिरी लाइन ही तो तुम्हारा जज्बात बदल दिया, आखिरी लाइन ही तो तुम्हारा जज्बात बदल दिया। <coughs> गुरुजी आखिरी लाइन अगर नहीं देता तो बहुत अच्छा होता, और बोलते सर आखिरी लाइन दे के दिल से बुरा फील करवा दिया गुरुजी। देखो आखिरी लाइन भूल जाओ, अगर तुम्हें बोलते पंद्रह अठारह सत्ताईस से वो छोटी नंबर ज्ञात करो जिससे काटने पे हर बार रिमाइंडर नौ आएगा, तुम क्या बोलते इसका LCM निकाल लो, नौ जोड़ दो आंसर आ गया। लेकिन वो नंबर ग्यारह से भी कटना चाहिए, और वो नंबर नहीं बताना है, उस नंबर के डिजिट का सम बताना है। एग्जामिनर भी चालाक है, वो नहीं बोला वो नंबर, तो अगर नंबर बोल देता ना तुम ऑप्शन से काट देते सबको, आंसर ही आ जाता एक के बार में। अभी देखो प्यारे भाई, अभी आइए समझिए। अब सबसे पहले तो पंद्रह अठारह और सत्ताईस का क्या निकालिएगा, LCM निकालिएगा दोस्त। तो पंद्रह अठारह और सत्ताईस का LCM निकाल, तीन से काटते हैं, तीन पचे पंद्रह, तीन छह अठारह, तीन नौ में सत्ताईस, फिर तीन से काटते हैं पाँच, तीन दूना छः, तीन तीन नौ, गुना कीजिएगा तो LCM इसका कितना चलाएगा, तीन तीन नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस गुना नब्बे, नब्बे तीन दो सौ सत्तर, LCM कितना आ गया दो सौ सत्तर। अब सुनो, अगर वो आगे वाला स्टेटमेंट समझना, अगर वो आगे वाला स्टेटमेंट नहीं होता, अगर वो ये नहीं बोलता जो संख्या ग्यारह से कटे, तो मैं डायरेक्ट इसमें नौ जोड़ के आंसर ले आता। लेकिन अब देखो मैं आपको कुछ एक रफ, बात रफ में सिखाता।
कुछ एक बात आपको रफ में सिखाता, मान लो अगर आप रिक्वायर्ड नंबर अगर आप सोचते हो तो 270 में अगर आप 9 जोड़ दोगे तो कितना आ गया, दो सौ उनासी आ गया। और देखो ये जो दो सौ उनासी है ना वो 11 से कटना चाहिए, 11 से काट के देखो तो, देखो तो 11 से काट के कटता है क्या, ग्यारह दूना बाईस, पाँच ग्यारह पचे पचपन, नहीं कटा ना। तो अब यहाँ पे दिमाग लगाना होगा। मैं पहले आपको थोड़ा सा बेसिक समझा, उसके बाद ट्रिक दूंगा, टेंशन मत लो, उसके बाद डायरेक्ट आंसर आप ले आओगे 270 के बाद। अभी आप देखो तो अब बोले गुरुजी नहीं हुआ तो दूसरा नंबर कैसे सोचोगे? सर हम एक काम करेंगे, 270 का मल्टीपल लेते जाएंगे, तो जितनी बार 270 का मल्टीपल लेंगे वो सारा नंबर 15 18 27 से कटेगा, लेकिन उसके मल्टीपल में 9 जोड़ देंगे तो हर बार रिमाइंडर 9 आएगा, लेकिन वो जो 9 जोड़ के जो बाद में संख्या आएगा वो 11 से कटेगा कि नहीं कटेगा, जहां कटेगा वही मेरा आंसर होगा। जैसे मानो ना दूसरा नंबर कितना होगा, तो दूसरा नंबर 270 गुना दो पाँच सौ चालीस होगा। अरे हाँ या ना, अभी सब आपको समझाएंगे। तो 540 प्लस 9, ऐसे हम आंसर नहीं लाएंगे, बस आपको समझा रहे हैं। ठीक है, तो 11 से कट रह गया, 11 से 11 चौके चौवालीस दस नहीं ना कटा, 109 तो आता नहीं है। तो जब ऐसे नहीं कटा तो ऐसे हम डॉट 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 करके बहुत दूर तक जाएंगे, और ऐसे जाएंगे तो 3 दिन लग जाएगा। तो मैं आपको तरीका बताता बनाना कैसे है। अब देखो, देयरफॉर रिक्वायर्ड नंबर, अच्छा रिक्वायर्ड पूरा लिख दे, हाँ, आप पूरा लिख का ही खेला करते हैं आप। रिक्वायर्ड नंबर बराबर 270 एन प्लस 9। रिक्वायर्ड नंबर क्या है, 270 एन प्लस 9। अरे एन का वो वैल्यू लेना होगा जिसको पुट करने के बाद भी 11 से कट जाए। तो क्या एन हमको भूत आएगा, सपना में आएगा एन का वैल्यू क्या आएगा? सर सपना का नाम सर हम दिलवाले मूवी अभी देखे, सपना छोड़िए हटाइए। 270 एन प्लस 9 है। अब चलो हम किसी का नाम ही नहीं लेंगे, अब हम इंग्लिश में बोलेंगे ड्रीम, ठीक है ना, नहीं तो हर बार नाम के साथ कहानी चला आता है। सॉरी, 270 एन प्लस 9 है, ये नंबर है। अब एन का वो वैल्यू डालेंगे जिसको पुट करने के बाद जो नंबर आएगा फाइनली वो 11 से कट जाना चाहिए। उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम देखेंगे 270 एन प्लस 9 को यहीं पे 11 से डिवाइड कर देते हैं, और यहाँ से डिवाइड करने के बाद हम सबसे पहले रिमाइंडर निकाल लेंगे। हम सबसे पहले क्या निकाल लेंगे, रिमाइंडर। मैं आपको सिखाऊंगा रिमाइंडर थ्योरम अगले वाले वीडियो में, बहुत तगड़ा वीडियो होने वाला अगला वीडियो। अगला वीडियो मैं 3 ही वीडियो दूंगा आपको सीजीएल के एग्जाम से पहले number system का। एक आपको दे चुके हैं, दूसरा ये है, तीसरा आपका वो रिमाइंडर थ्योरम वाला होगा। अब आओ देखो 11 से भाई इसको काटो, 11 से पहले 270 को काटो, रिमाइंडर बताओ।
ग्यारह से दो सौ सत्तर को काटोगे ना, ग्यारह दूना बाईस, कितना बचा पाँच, पाँच के बाद जीरो है तो पचास को ग्यारह से को ग्यारह पचे पैंतालीस, ग्यारह पचे पैंतालीस मतलब पांच रिमाइंडर बचा, और पांच रिमाइंडर बचा तो आप इसको यहाँ पे लिख दो फाइव एन, और नौ में अगर ग्यारह से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर नाइन ही आएगा। सिंपल बात है। तो रिमाइंडर कितना आ गया, नाइन आ गया। रिमाइंडर कितना आ गया दोस्त, नाइन आ गया। अच्छा एक बार चेक कर लो तो दो सौ सत्तर में रिमाइंडर उतना ही आ रहा है ना? आ, आ, एक बार हम चेक कर ले रहे हैं, ठीक है ना। पाँच से पाँच छक्के तीस, जैसे मान लो विच इज पाँच दस, ग्यारह से ग्यारह दूने बाईस, पाँच, अरे यार ग्यारह, देखो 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 अभी कल्याण हो गया था ना तब, अरे नहीं हम तुमको चेक कर रहे थे, हम हमारा मन है हम कुछ लिखे, हम आपको चेक कर रहे थे। देखिए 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 अभी आप चेकिंग में फंस गए, पेट्रोलिंग आपका हुआ है अभी। ग्यारह से काटे थे, ग्यारह दूना बाईस, पाँच, ग्यारह चौके चौवालीस है ना, हम तो ग्यारह चौके पैंतालीस पढ़ दिए थे, वो आप पढ़े थे हम नहीं। ग्यारह चौके तो कितना बचे सिक्स। आप बहुत झूठ बोलते हैं, दुनिया में आपसे झूठा आदमी नहीं देखे। रिमाइंडर कितना आ गया तो सिक्स एन प्लस नाइन। अब हम एन, अब सुनना, अब हम एन का वो वैल्यू डालेंगे ना जो देख लेंगे ग्यारह से कटता है कि नहीं करता, अब तो तुम्हारे लिए आसान हो जाएगा। एन का वैल्यू अपने मन से डालते जाओ, वो धीरे धीरे अपने मन में डाल देना, धीरे धीरे अपने मन में डालना और तुम्हारा आंसर चला आएगा। अभी देखिए at n is equal to one remainder बराबर छः गुने एक प्लस नौ पंद्रह, जो ग्यारह से नहीं कटेगा। एट हम पूरा बात, at n is equal to two r बराबर six into two plus nine, छः दूना बारह नौ इक्कीस नहीं कटेगा। At n is equal to three r बराबर छः गुने तीन प्लस नौ छतरी अठारह नौ सत्ताईस नहीं कटेगा। At n is equal to four r बराबर छः गुने चार प्लस नौ छः चौके चौबीस नौ तैतीस और ये ग्यारह से कट गया। मतलब n is equal to four अपना आंसर है, मतलब n is equal to four अपना आंसर है। देयरफॉर, देयरफॉर रिक्वायर्ड नंबर बराबर दो सौ सत्तर गुने चार प्लस नौ और सत्ताईस चौका एक सौ आठ, एक हजार अस्सी प्लस नौ, आपका आंसर कितना आ गया एक हजार नवासी। लेकिन नंबर नहीं पूछा है, आपसे पूछा है कि क्या कहते हैं छोटी संख्या के योग, अंकों का योग क्या है, योग मतलब सम बताना है। इसका सम कितना होगा दोस्त, एक प्लस जीरो प्लस अष्ट प्लस नौ, नौ आठ सत्रह एक अठारह, और यही आपका आंसर है। आंसर देख लेते हैं, आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी। चलते चलते।
अरे हाँ या ना, आया आपको समझ में? ये छोटी सी बात थी। ठीक है दोस्त, देखो अब आप फिर से समझो, एक्चुअली जो LCM आया है 270, उस 270 में अगर तुम 9 जोड़ोगे, कभी कभी ना डायरेक्ट 9 जोड़े पहले तुम्हारा आंसर चला आएगा, ये सब नियमों नहीं लगाना होगा। लेकिन एग्जामिनर भी सोचे ना आपको अब तो सैलरी तिहत्तर हजार मिलता है आपको स्टार्टिंग से, तिहत्तर चौहत्तर हजार, कैसे मैं पहले बार में इसको चौहत्तर हजार रुपया दे दूं, वो भी सोच रहा है ना, उसके लिए वो सोचे एन इक्वल टू फोर तक तो लगाओ, तो ठीक है, नहीं होता तो उस वाले मेथड से चले जाते। 270 का मल्टीपल हो और उसमें अगर 9 जोड़ेंगे तो वो जो 270 के मल्टीपल में 9 जोड़ेंगे तो गारंटी देखो 270 का मल्टीपल है तो 15 18 27 से तो कट ही जाएगा, उसमें 9 जोड़ दोगे तो हर बार रिमाइंडर 9 आएगा, लेकिन एक स्पेशल नंबर आएगा जो 11 से कट जाएगा। उसके लिए डायरेक्ट हम क्या करेंगे, 270 एन प्लस 9 रिक्वायर्ड नंबर मान लेंगे, 11 से डिवाइड कर दिए उसका रिमाइंडर आएगा। 270 को 11 से डिवाइड करो, 11 से 11 से काटो तो ग्यारह कितना आएगा, ग्यारह दूना बाईस, पाँच पचास, ग्यारह चौको चौवालीस, छः, सिक्स एन प्लस नाइन आया समझ में? अब अपने मन में डाल दो एन इक्वल टू वन, नौ छः पंद्रह नहीं है, एन इक्वल टू छः दूना बारह नौ इक्कीस नहीं, एन इक्वल टू थ्री छः तीन अठारह नौ सत्ताईस नहीं, एन इक्वल टू फोर छः चौको चौबीस नौ तैंतीस खत्म। अरे हाँ है ना, तो पेपर में इसे पगलाना होगा आपको धीरे, थोड़ा स्टेप मार्किंग पर नंबर मिल रहा है क्या, पूरा दिमाग में आपको कैलकुलेट करना, समझ तो ऐसे लेना, पेपर में जल्दी जल्दी काम करना, लेकिन अब ये जल्दी जल्दी समझिएगा ना तो पेपर तक भूला जाइएगा। ठीक है दोस्त, अगर ये समझ आया सर बहुत भाषण देते हैं। अगला सवाल बताइए, चुप देखवे नहीं करें। अगला सवाल देखिए, देखिए क्या है आपका सवाल नंबर 14 क्या है, व्हेन 12, 16, 18, 20 and 25 divide the least number x, divide the least number x comma the remainder in each case is 4। मतलब एक छोटा सा नंबर x है जिसको अगर हम 12, 16, 18, 20, 25 से काटते हैं तो हर बार रिमाइंडर 4 आता है, लेकिन वो नंबर 7 से डिविजिबल है। What is the digit at the thousand place in, ये हम ये देखो नहीं हमारे शिफ्ट का सवाल है, ये हमारे शिफ्ट का सवाल है, सीजीएल 2018 के मेंस में आया, 11 सितंबर 2019, देख लेना मेरा पेपर हो रखा है 11 सितंबर 2019, उसमें ये सवाल आया और हमारे जवाब सही हुए थे भाई। देखो 12, 16, 18, 20 और 25 है ना दोस्त, उसका पहले हम LCM निकालेंगे, उसके मल्टीपल में 7 जोड़ देंगे, एक ऐसा एक यूनिक नंबर आएगा, नहीं उसके मल्टीपल में 4 जोड़ जोड़ देंगे तो रिमाइंडर 4 आएगा, लेकिन वो संख्या किससे कट जाएगा, 7 से कट जाएगा। सबसे पहला काम यहाँ पे क्या, 12, 16, 18, 20 और 25 का क्या निकालना है, LCM निकालना है। आइए तो सबसे पहले प्यारे मित्र 12, 16, 18, 20 और 25 को हम क्या निकाल देते हैं, LCM निकाल देते हैं। ठीक है दोस्त, आओ देखो काट दूं मैं इसको, 2 से काटेंगे तो 2 से कितनी बार में, 6 बार में, 2 से 8 बार में, 2 से 9 बार में, 2 से 10 बार में, 2 से कितनी बार में, 25 बार में। फिर आइए फिर 2 से काटते हैं, 2 से कितने बार में, 3 बार में, 2 से 4 बार में, 9 तो कटेगा नहीं, 2 पंचे 10, 2 से 25 नहीं कटेगा। अब 3 से काट दीजिए, 3 एक कम 3, 4, 3 3 9, 5।
अब आप पाँच से काट दो, तो पाँच से काटोगे एक चार तीन पाँच एकम पाँच, तो कोई कॉमन फैक्टर है नहीं। अब आप इसका LCM निकाल लीजिए, LCM बराबर कितना आएगा दो। सर ये सब देखे ना तसल्ली होता है, गुरुजी भी हमारे तरीका से LCM निकालते हैं। <laughs> हमको लगता था बहुते जानते, नहीं भाई हम भी आप ही के बीच में से नहीं आता था गणित हो, बहुत <laughs> दिमाग लगा कर सीखे हैं। देखिए दो दूना चार तीय बारह पंचे साठ चौका दो सौ चालीस तीय सात सौ बीस पंचे छत्तीस सौ। हाँ समझ में आ गया आपको, पहरो आता है। LCM कितना आ गया आपका छत्तीस सौ। लेकिन अभी हमने आपको बताया है कि रिक्वायर्ड नंबर क्या होगा, अभी हमने आपको बताया है दोस्त रिक्वायर्ड नंबर बराबर क्या होगा, छत्तीस सौ एन प्लस चार। छत्तीस है बोला है ना, रिमाइंडर कितना आना चाहिए, रिमाइंडर कितना आना चाहिए, चार आना चाहिए। और ये किससे डिवाइड होना चाहिए, सात से डिवाइड होना चाहिए। अब देखिए अब हम जल्दी से छत्तीस सौ एन प्लस चार को अगर हम सात से डिवाइड करेंगे तो यहाँ से हम जल्दी से क्या निकालेंगे मेरे प्यारे भाई, रिमाइंडर निकाल, ठीक है ना। सात से काटिए तो कितना, सात पचे पैंतीस पचास सात, देखो देख लेते गलती हो गया था पिछला सवाल है ना। <laughs> सात पचे पैंतीस एक तीन आ गया, सात सात पचे पैंतीस एक दस, सात एकम सात तीन, सात चौके अट्ठाईस दो, मतलब कहीं ना कहीं आ गया टू एन, और चार में डिवाइड किया तो रिमाइंडर चार ही आएगा, तो सेवन एन प्लस फोर आ गया, ठीक है ना। सेवन एन प्लस, और sorry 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 two N plus four आ गया आपका, एक रिमाइंडर आ गया, टू एन प्लस फोर आपका क्या आ गया जी, रिमाइंडर आ गया प्यारे भाई, समझ पाए। देखो छत्तीस सौ को अगर सात से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर दो आएगा। देखो सात पचे पैंतीस एक आया, जीरो चिपका दस आया, सात एकम सात तीन आया, जीरो सात चौके अट्ठाईस दो आया, एन चिपका हुआ टू एन लगा दो, चार को सात से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर चार ही आएगा, टू एन प्लस फोर आएगा। अब अपने मन से देखिए ना एन का वैल्यू कौन रखिएगा, अरे सर तो पता चल गया एन इजकल टू पाँच, पाँच दूना दस चार चौदह, सात से कट गया, यस सर। तो फ्रॉम मन से जब मोदी जी मन की बात कर सकते हैं तो Nitesh Pandey क्यों नहीं फ्रॉम मन से लिख सकता है, फ्रॉम मन से सर ऐसे मत बोलिए डर जाते हैं। एन इजकल टू पाँच, फ्रॉम मन से एन इजकल टू पाँच, तो यहाँ से क्या आ जाएगा ये दस प्लस चार चौदह आ जाएगा, जो सात से कट जा रहा है। देयरफॉर रिक्वायर्ड नंबर छत्तीस सौ गुने पाँच प्लस चार, छत्तीस पंचे एक सौ अस्सी, अट्ठारह हजार प्लस चार कितना आ गया, अट्ठारह हजार चार हो गया। तो आपका नंबर कितना आ गया, अठारह हजार चार। तो आपसे क्या पूछा है, what is the thousand plus number कितना आ गया आपका, अठारह हजार चार आ गया। तो थाउजेंड प्लेस जानते हैं ना, इक्याई दहाई सैकड़ा हजार आठ, यही आपका आंसर है। तो थाउजेंड प्लेस पे कितना है, चार है। बी बाजीगर, आया समझ में? अरे वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, अरे हाँ या ना, समझ पाए क्या? बहुत आसान था ये, छोटे छोटे बात सब बहुत तगड़े बात सब है। अब देखो, अब जो तुमको जो दो सवाल करवाएंगे ना, अब एक्चुअली ना वीडियो के आखिरी पे पहुंच रहे हैं। एक्चुअली दो सवाल ना, एक, एक ये सवाल है जो हमारे पेपर में आ रखा है अठारह के मेंस में, ऐसे सवाल है ना अक्सर आते पेपर में और तुम्हारे हेडक बना के चले जाएंगे। लेकिन अगर तुम समझ जाओगे ना तो तुम्हें पता चलेगा ना इन सब सवाल का निर्माण तुम्हारे सिलेक्शन करवाने के लिए किया गया है। इन सब सवाल का निर्माण तुम्हारे सिलेक्शन करवाने के लिए किया गया है। फिक्स पैटर्न है, कैसे बनता है, एक बार कॉन्सेप्ट समझ लिए सवाल का जवाब चुटकी में आ जाएगा भाई, ठीक है ना। तो सर चुटकी का याद मत दिले सर, चुटकी से एक ही कुछ चीज होता है सर। नहीं नहीं सर, खा के आते हैं सर, बुद्धि नहीं काम कर। अब देखो बहुत लोग हाँ पटना में खाते हैं भाई, बहुत लोग खाते हैं। क्या खा रहे हैं आप? पूरा हाथ पीछे कर लिया, कुछ नहीं खा रहे, कहाँ क्या खा रहे हैं, फेंक दिया भाई, रख दिया। आ, भाई घर जाते पता क्या करता है, घर जाते घरे नहीं पकड़ाने के लिए ना, बैटरी जानते हैं ना, बैटरी किसी ऑटो वोटो में चाहे कहीं जाके बैटरी उटरी में अपना बरस भिंगा लेता है, उसी से दो बार दांत रगड़ता है, पूरा खत्म। भले दो दिन तक उसका दांत कोत रहता है, लेकिन वो पूरा खैनी वैनी का दाग मिट जाता है। घर से आएगा फिर लगाएगा, क्यों ना सर ऐसा खैनी, ठीक है। देखो यही सब है। अब देखो व्हेन सेवन एट नाइन समझना क्या है, तीन नंबर है तुम्हारा seven eight nine seven comma eight double one zero and eight five three six are divided by the greatest number x. मतलब ये तीनों नंबर है ना, इसको एक सबसे बड़े नंबर एक्स से डिवाइड करें। कंडीशन क्या है, then the remainder in each case is the same. मतलब एक ऐसा सबसे ग्रेटेस्ट नंबर है ना जिससे डिवाइड करने के बाद ना तीनों का रिमाइंडर सेम आ रहा है, या तो वो रिमाइंडर जीरो भी हो सकता है या तो कुछ और भी हो सकता है, या तो तीन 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 भी रिमाइंडर से, तो पांच पांच से वो भी हो सकता है। आया समझ में? लेकिन हर केस में रिमाइंडर जीरो है। ऐसा भी अगर मान लो, सॉरी सॉरी, हर केस में रिमाइंडर सेम है, अगर जीरो होता तो बोल देता एक्स एच सी एफ है, तो जीरो केस को आप नहीं समझेंगे बात को, ठीक है ना। Then what is the sum of the digit x. अगर एक्स बोलता, अगर ऑप्शन में एक्स दे देता तो, तो खट्टे से तुम काट देते, तीनों को देखते किसमें रिमाइंडर है चिपका दो। लेकिन समझना, मैं तुम्हें ये सवाल ना सात आठ मिनट लूंगा समझाने में, लेकिन सच पूछो तो सवाल का जवाब एक मिनट में आ जाएगा। लेकिन अगर मैं वो सात आठ मिनट में आपको नहीं समझाऊंगा ना तो आ, मेरा वो दिल नहीं मानेगा और हमको लगेगा हम आपको सवाल रटा दिए हैं। मेरा काम रटाना नहीं, मेरा काम समझाना। मैं आपको कोई डायरेक्ट फार्मूला दिया नहीं, मैं आपको सवाल समझा दूं ताकि भविष्य में कोई दिक्कत ना हो। प्यारे भाई, आप यहाँ सीखने आए हैं, प्रैक्टिस नहीं करने आए हैं। मैं आपको सिखा दूं और फिर आप जल्दी जल्दी सवाल बना दें। आओ देखो, एक नंबर है सेवन एट नाइन सेवन, उसके बाद eight double one zero eight five, उसको हम एक से काटते हैं तो हर बार एक रिमाइंडर सेम आता है, तो हम मानते हैं वो रिमाइंडर वाई है, हम मानते हैं रिमाइंडर वाई है हर बार। कभी कभी देखना ना, अगले सवाल में रिमाइंडर को भी यूज कर लिया है, अगले सवाल में रिमाइंडर को भी यूज कर लिया, तभी देखना। अब समझो बात को, लेट अभी मैं प्रूफ कर दे रहा आपको, लेट रिमाइंडर भी वाई, आंसर मैं ला सकता बहुत जल्दी, ठीक है ना, आपको मेरे पे भरोसा हो गया होगा, समझ लो पहले, हमेशा बेसिक से जाओ, मजा आएगा, तब तुम जल्दी जल्दी छोटको तरिया बताइए ना, खाली पगला रहे। लेट रिमाइंडर भी वाई, चलो रिमाइंडर भी वाई है। एक बात बताओ, समझो बात को समझना यार, थोड़ा बकवास करना होगा। अगर रिमाइंडर वाई है, इसका ये मतलब है, अगर मतलब एक से काटते हैं तीनों नंबर को तो रिमाइंडर वाई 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 बचता है। इसका मतलब अगर उस रिमाइंडर को तीनों संख्या में घटा दोगे, मतलब उसके बाद जो नंबर आएगा वो एक से कट जाएगा। यस, अरे हाँ है ना, मतलब चार से मैं उन्नीस को काटूं तो रिमाइंडर तीन आएगा, तो मैं अगर उन्नीस को तीन में घट, उन्नीस में से तीन घटा दूं तो सोलह आएगा, वो तो चार से कट जाएगा ना। यस सर, यही बोल रहा है, मैं एक से अगर काटूं और रिमाइंडर वाई आएगा, और अगर मैं तीनों में से वाई वाई घटा दूं तो जो रिक्वायर्ड जो नंबर तुम्हारा बाद में बन के आएगा वो तो एक से कट जाएगा, मतलब एक्स उसका क्या होगा जी, HCF होगा। कौन, जो बचा हुआ नंबर जो आएगा। और देखो, तो let remainder be y, therefore x is HCF of, x is HCF of seven eight nine seven minus y, eight one one zero minus y, eight five. आपको वो सब जब सवाल बनाएंगे तो ये सब लिखना भी नहीं होगा, मैं डायरेक्ट बता दूंगा। Eight five three six minus y ऐसा होगा। अब एक बात देखिए, एक बात आप यहाँ से समझिएगा, देखो अगर कुछ नंबर का HCF आता है ना, जैसे मान लो मेरे प्यारे भाई, हम आपको एक एग्जांपल समझा रहे हैं, इसको मिटा देंगे थोड़ी देर में। मान लो जैसे पंद्रह, अठारह और चौबीस है, अगर आप इसका HCF निकालोगे ना जल्दी से, तो मैं लिख दे रहा हूँ HCF कितना आएगा, तीन आएगा। एक और तरीका होता है इसका HCF निकालने का, इसका डिफरेंस निकाल लीजिए, तो डिफरेंस क्या क्या आएगा, तो पंद्रह अठारह का डिफरेंस तीन आया, अठारह चौबीस का डिफरेंस छः आया, और पंद्रह चौबीस का डिफरेंस नौ आया। तो अगर इसके डिफरेंस का अगर आप HCF निकालिएगा ना, तो अभी भी HCF तीन ही होगा। आया समझ में? अगर मान लो पंद्रह अठारह चौबीस है, इसका HCF निकालोगे तो तीन आएगा, और अगर तुम पंद्रह अठारह चौबीस का डिफरेंस भी निकाल लोगे ना और उसका HCF निकालोगे तो वहां भी सेम ही आएगा, तीन ही आएगा। आया समझ में? यही बात समझना, हम एक बात अब तुमको बता रहे हैं, इसी कॉन्सेप्ट को हम यहाँ यूज करेंगे। इसका ये मतलब है, therefore x will also HCF of, x will also HCF of अब पूरा लिख दे रहे हैं, पूरा समझा ही दे रहे हैं, ठीक है ना, थोड़ा टाइम लगेगा कोई बात नहीं, समझ में आ जाएगा। Therefore x will also HCF of क्या क्या, तो पहले इन दोनों को घटा देते हैं, फिर इन दोनों को घटा देंगे। आया समझ में? तो इक्यासी सौ दस माइनस वाई में से इसको घटा दीजिए, ये जो आएगा ये, फिर हम पचासी सौ उनतीस वाई में से किसको घटा दो, seven eight nine seven minus Y वो, और फिर एक तीसरा आपका क्या बच जाएगा, eight five three six minus Y में से आप seven eight nine seven minus Y को घटा दीजिएगा, आपका HCF आया समझ में? हम क्या बोले, देखो एक्स किसका HCF हो जाएगा, seven eight nine seven minus Y, eight one one zero minus Y और eight five three six minus Y का एक्स HCF हो जाएगा। एक और बात, एक्स HCF भी हो सकता है, अगर इन दोनों का इस सब का डिफरेंस घटाइएगा ना, अगर इन सब का डिफरेंस घटाइएगा ना तो एक्स उसका भी HCF हो जाएगा। एक्स क्या हो जाएगा, उसका भी HCF हो जाएगा। बात समझो, एक्स क्या होगा, इन सब नंबर का भी HCF हो जाएगा, ठीक है। तो अब एक बात समझो, ये जो तुम डिफरेंस घटा के लाओगे ना, ये एक्चुअली पहले स्टेप से भी चला आएगा, ये पहले स्टेप से भी चला आएगा। अब समझो, तो हम जो seven eight nine seven eight double one eight five three six है ना, अगर वहीं से घटाना शुरू कर देना, अगर हम वहीं से घटाना शुरू कर देना, तो वो जो नंबर आएगा ना, वो जो नंबर आएगा ना, उसका अगर आप, उसका अगर, उसको अगर आप फिर से उसका HCF निकालिएगा ना, तो वही नंबर आपका एक्स चला आएगा। मतलब वो सबसे लार्जेस्ट नंबर आ जाएगा जिसको काटने के बाद रिमाइंडर वाई बचेगा। आया समझ में? बात समझो, एक्स क्या, बात समझो, एक्स HCF किसका है, seven eight nine seven minus Y का, eight one one zero minus Y का, eight five three six minus Y का है। तो एक्स इन तीनों का HCF है। HCF ऐसे भी निकलता है, अगर इन तीनों नंबर को आपस में एक एक करके घटा देंगे तो वो जो नंबर आएगा ना उसका भी HCF एक्स ही कहलाएगा। आया समझ में? ये छोटा सा बात आप समझिए, ये छोटा सा बात है, एक्स उसका क्या होगा जी, HCF होगा। अब घटा लो, वही चीज आएगा। हम इसी बात को ये कहना चाहते हैं तो अगर आप स्टार्टिंग में इसको घटा लेते seven eight nine seven eight one one zero eight five three इन तीनों को आपस में घटा लेते और उसका जो HCF निकालते ना, उसका जो HCF निकालते ना, वही तुम्हारा क्या आता जी, एक्स आता। वही तुम्हारा क्या आता जी, एक्स आता। आया समझ में? वही तुम्हारा क्या आता है, एक्स। ठीक है। तो वो जो तुम्हारा एक्स आएगा ना, वो तुम्हारा लार्जेस्ट नंबर पता चल जाएगा, और उस लार्जेस्ट नंबर से, उस लार्जेस्ट नंबर से किसी एक को डिवाइड कर देना, वो तुम्हारा रिमाइंडर पता चल जाएगा। ठीक है। तो अब देखिए, अब हम करने क्या जा रहे हैं, ये तो हो गया आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट। अब बात को समझो, अब बात को समझो मेरे भाई, तो हम इस चीज को डायरेक्ट लिखेंगे। ये तो हो गया आपका कॉन्सेप्ट।
अब आपको बनाना कैसे है, अब आपको बनाना कैसे है वो देखिए, ठीक है। अब देखिए, अब सॉल्यूशन हम आपको बता दे रहे हैं। सॉल्यूशन देख रहे हैं, स्पेलिंगो गलती लिखा रहा है वो। ये था आपका कॉन्सेप्ट। अब देखो तीन नंबर आपका कौन कौन है, इन तीनों को लिख देते हैं seven eight nine seven, eight double one zero और एट फाइव थ्री सिक्स, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं ना, इन तीनों का डिफरेंस निकाल रहे हैं, हम इन तीनों का डिफरेंस निकाल रहे हैं और इन तीनों का जो डिफरेंस आएगा ना, फिर वहाँ से जो हम उसका उन तीनों नंबर का HCF निकालेंगे ना, वही तुम्हारा एक्स कहलाएगा। मतलब वो सबसे ग्रेटेस्ट नंबर होगा, वो सबसे ग्रेटेस्ट नंबर होगा। देखो वो एक्स है ना, वो जो आएगा ना, वो सेवन एट नाइन सेवन का HCF नहीं होगा, वो है ना वो seven eight nine seven minus Y का HCF होगा। अरे हाँ या ना, वो seven eight nine seven minus Y का HCF आएगा। लेकिन अगर तुम घटाओगे ना, अगर तुम घटाओगे तो ये वही बात सब आ जाएगा, ये वही बात इक्यासी सौ दस माइनस वाई में से अगर आप अठहत्तर सौ संतानवे माइनस वाई को घटाइएगा तो बोलेगा सर इक्यासी सौ दस माइनस अठहत्तर सौ संतानवे आ रहा है, ये बात वही चला आ रहा है। यस सर, तो मैं इतना जो लिखूँगा, मैं इसको डायरेक्ट यहीं से क्यों ना घटा दूँ। मैं इन दोनों को पहले इन दोनों को घटा देता, फिर इन दोनों को घटा देता, फिर मैं इन दोनों को घटा देता। आया समझ में? आइए, तो इक्यासी सौ दस में से अठहत्तर सौ संतानवे को घटाते हैं तो दस में से सात गया कितना बच गया आपका, तीन बच गया। दस में से सात बच गया, गया तो कितना बच गया, तीन आपका, जीरो, तो कितना आपके दस में से नौ गया तो कितना आ गया आपका, एक आ गया। फिर ये कितना बच गया, दस, तो दस में से नौ गया तो कितना, ये दस में से आठ गया तो कितना, दो, दो सौ तेरह आ गया, ठीक है। एक बार आप जोड़ के सात तीन दस के जीरो नौ दस और दो, हाँ सही है सही है, घटाना थोड़ा कठिन होता है ना। ये दो सौ तेरह, अभी आओ, ये दो सौ तेरह आ गया तुम्हारा। अब आप दूसरा, ये पहला वाला में से तो काम कर लिए, अब पचासी सौ छत्तीस में से इक्यासी सौ दस को घटा लीजिए, छः, तीन में से एक गया दो, पाँच में से एक गया चार, जोड़ के देख लीजिए चार सौ छब्बीस, यस सर। अब आप तीसरे वाले को घटा लीजिए तो पचासी सौ छत्तीस में से, से हम फिर से कॉन्सेप्ट समझा देंगे, सेवन एट नाइन सेवन को घटा दीजिए आप, सेवन एट नाइन सेवन को घटाइए तो सोलह में से सात गया तो कितना बच गया आपका, नौ, इतने यहाँ कितना बच गया, बारह, बारह में से नौ गया तो कितना आ गया आपका, तीन, और यहाँ कितना बच गया, चौदह, चौदह में से आठ गया कितना बच गया, छः। अब देखो ये जो दो सौ तेरह चार सौ छब्बीस छः सौ उनचालीस है ना, इसका HCF निकाल लीजिए, देख के लग रहा है दो सौ तेरह का मल्टीपल है, यही तुम्हारा एक्स चला आएगा। देखो अगर आप दो सौ तेरह से चार सौ छब्बीस में डिवाइड करेंगे तो दो बार में कट जाएगा, ये तो कट गया। अब आप दो सौ तेरह से छः सौ उनचालीस को डिवाइड करेंगे तो तीन बार में कट जाएगा, ये तुम्हारा क्या आ गया दो सौ तेरह, यही एक्स आ गया दो सौ तेरह।
ये जो 213 आया है ना, तुम हमको बताओ, ये जो 213 आया है ना, वो किसका HCF है? वो किसका HCF है? क्या अठारह सौ अठहत्तर सौ संतानवे, इक्यासी सौ दस, पचासी सौ छत्तीस का HCF है? नहीं, वो HCF है अठहत्तर सौ संतानवे माइनस वाई का। एक्चुअली जब इनका डिफरेंस करेंगे ना, जब इनका डिफरेंस जो करेंगे ना, तो वही आएगा जो अठहत्तर सौ संतानवे, इक्यासी सौ दस और पचासी सौ छत्तीस का आएगा। तो वहां से जो आएगा ना, वहां से जो एस सी, वहां से जो वैल्यू आएगा ना, वो HCF आएगा, वो एक्स आ जाएगा। लेकिन ये एक्स किसका HCF होगा? ये एक्स तीनों नंबर का HCF नहीं होगा, वो तीनों नंबर में से वाई वाई घटेगा उसका HCF होगा। लेकिन आपका एक्स का वैल्यू है, एक्स ये वैल्यू है, एक्स का जो वैल्यू आया है वो अठहत्तर सौ संतानवे, इक्यासी सौ दस और पचासी सौ छत्तीस को जब काटेगा तो रिमाइंडर सेम लाएगा। तुम्हें करके दिखा दे, आंसर तो तुम्हारा आ चुका है, आंसर तो तुम्हारा आ चुका है 213। तुम्हें क्या चाहिए? The sum of the digit of the x. तो चलो पहले आंसर निकाल देते हैं। आंसर दो प्लस एक प्लस तीन कितना? छः। देखो ना ऑप्शन है क्या? ऑप्शन है ना छः, हो गया ऑप्शन नंबर डी। दिल है कि मानता नहीं। एक्चुअली सवाल का सॉल्यूशन यहाँ से आया, एक्चुअली सवाल का सॉल्यूशन यहाँ से आया है, यहाँ से अठहत्तर सौ संतानवे, इक्यासी दो सौ पचासी छत्तीस, यहाँ से जो लिखे ना, यहाँ से सवाल का सॉल्यूशन है। देखो एक्चुअली प्यारे भाई, जब ऊपर में तुम घटाओगे ना, इक्यासी सौ दस माइनस वाई में से अठहत्तर सौ संतानवे माइनस वाई को घटाओगे ना, तो दो सौ तेरह आएगा। तो मैं इतना जो करूँ राच रचाऊं तो मैं शुरू में क्यों ना लिख लूं, लेकिन ये जो एक्स आएगा वो एक्स पता है किसका HCF होगा? वो इक्यासी सौ दस माइनस वाई, पचासी सौ छत्तीस माइनस वाई, अठहत्तर सौ संतानवे माइनस वाई का HCF आएगा। लेकिन एक्स वो नंबर है जो अठहत्तर सौ संतानवे, इक्यासी सौ दस और पचासी सौ छत्तीस का वो, वो काटेगा तो रिमाइंडर सेम आएगा। आया समझ में? तुम काट के देख लो, अब मैं नहीं काटूंगा, बहुत लंबा हो जाएगा। अब आंसर तो आ चुका होगा ना, तुम 213 से ना तीनों नंबर को काट के देखो, देखो हर बार रिमाइंडर सेम आएगा। नहीं विश्वास है तो काट के देख लो, अगली वीडियो में उसका यूज है ही, जब यूज है ही तो मैं आगे क्यों ना काम करूं। अब आओ देखो, ये तुम्हारा आईसीआर 2022 का सवाल है प्यारे भाई। अब देखो क्या है, अब देखो सतासी सौ संतावन, सतासी, सॉरी सॉरी सतासी सौ संतावन सौ अंठावन, देखो कितनी देर से बोले, एक घंटे सत्ताईस मिनट से बोले, तो स्वाभाविक है थोड़ा कल्याण होगा ही। देखिए संतावन सौ अंठावन, छियासठ सौ दस और इक्यासी सौ एक को अगर हम ग्रेटेस्ट नंबर एक्स से काट रहे हैं तो रिमाइंडर वाई आ रहा है। हर बार रिमाइंडर वाई आ रहा था, एक्स माइनस फाइव वाई का वैल्यू लाना बहुत आसान है। आपको पता है ना, अगर आप तीनों नंबर में वाई घटा देंगे तो एक्स इन तीनों नंबर में देखो संतावन सौ अंठावन माइनस वाई कर देंगे, छियासी सौ दस माइनस वाई कर देंगे, इक्यासी सौ एक माइनस वाई कर देंगे, तो उसका HCF एक्स होगा। और अगर आप इनको डिफरेंस घटाइएगा, डिफरेंस लाइएगा, तो डिफरेंस का भी HCF एक्स होगा। लेकिन डिफरेंस उतना ही आएगा जितना आप शुरुआत में तीनों घटा देंगे।
तो वहां से जो लाएंगे तो एक HCF आ जाएगा, वही तो आपका एक्स आ गया। लेकिन वो जो एक्स है ना, वो एक्स एक्चुअली सत्तावन सौ अंठावन, छियासठ सौ दस और इक्यासी सौ एक को एक का डिविजिबल नहीं है, वो उसका HCF नहीं, वो उन तीनों का वो सबसे हाईएस्ट नंबर है जिससे काटने पे हर बार रिमाइंडर वाई आएगा। यस सर, अब दिमाग में घुसा गुरुजी, अगर दिमाग में घुसा ना तो देखो सवाल देखो प्यारे भाई, सवाल देखो। तो देखो यहाँ से सबसे पहले क्या करना, छियासठ सौ दस में से सत्तावन सौ अंठावन को घटा लो, ठीक है ना। तो दस में से आठ गया तो कितना आ गया तुम्हारा, दो आ गया। फिर तुम्हारा कितना बच गया, हाँ, दस में से आठ गया दो, ये दस, दस में से पाँच गया पाँच, और ये कितना बच गया पंद्रह, पंद्रह में से सात गया आठ, ये तो कट गया तुम्हारा। आइए अब हम इक्यासी सौ एक में से किसको घटा लेते, छियासठ सौ दस को घटा लेते। तीनों नंबर को बारी बारी से घटा लेंगे। एक, दस में से एक गया तो कितना आ गया आपका नौ, ये दस, दस में से छः गया तो कितना बच गया आपका अ, चार, और ये कितना बच गया सात, सात में छः गया एक, चौदह सौ इक्यानवे। एक और बार बच गया इक्यासी सौ एक में से हम सत्तावन सौ अंठावन को घटा देते हैं। ग्यारह में से आठ गया तो कितना बच गया आपका तीन बच गया, और ये कितना बच गया नौ। ग्यारह में से आठ गया तीन, नौ में से पाँच गया तो कितना आ गया आपका चार, ठीक है। और कितना दस, दस में से सात गया तीन, सात में से पाँच गया दो, तेईस सौ तैंतालीस, इतना आ गया। अब एक्चुअली ये जो आया है ना, तो आप HCF निकालिएगा ना वही एक्स हो, और वो जो आएगा ना एक्स, वो सत्तावन सौ अंठावन, छियासठ सौ दस, इक्यासी सौ एक को काटेगा तो हर बार इक्वल इक्वल रिमाइंडर आएगा। यस, अब आइए अब समझो तो आठ सौ बावन, अब से दूसरा कलम ले, आपका कहावत कहना ही था आठ सौ बावन से अगर आप चौदह सौ इक्यानवे सौ काटिएगा, एक बार में काट दीजिए, कितना आएगा ग्यारह में से दो गया तो कितना बच गया आपका नौ, फिर कितना बच गया आठ, आठ में से पाँच गया तो तीन, और क्या बच गया आपका चौदह में से आठ गया छः, छः सौ उनचालीस। छः सौ उनचालीस को अगर आप आठ सौ बावन बार में काटिएगा तो एक बार में छः सौ उनतालीस घटाएगा तो कहीं ना कहीं दो सौ तेरह आएगा, और दो सौ तेरह से छः सौ उनचालीस को काटेगा तो तीन बार में कट जाएगा। मतलब यहाँ का कितनी बार में कट गया दो सौ तेरह। इस दो सौ तेरह से हम तेईस सौ तैंतालीस को भी काट देंगे तभी तो HCF पता चलेगा। तो दो सौ तेरह से अगर आप तेईस सौ तैंतालीस को काटेगा तो ग्यारह बार में कट जाएगा। अरे सर इस बार भी HCF सेम ही आ गया, मतलब x और x का वैल्यू कितना आ गया आपका दो सौ तेरह आ गया। अच्छा लाल कलम से लिख दें, उन्हीं कलम से, लाल नहीं हम लोग बोलते हैं। X का वैल्यू कितना आ गया दो सौ तेरह आ गया। अब बोला x का वैल्यू तो हम निकाल लिए, बोला रिमाइंडर हमको y लाना है। तब किसी भी नंबर को आठ सौ बावन को नहीं, जो स्टार्टिंग का नंबर है उसको काटो, उसको काटोगे तो हर बार रिमाइंडर सेम आएगा। देखो दो सौ तेरह से हम काटते हैं, दो सौ तेरह से छियासठ सौ दस को, तो 213 से अगर हम छियासठ सौ दस को काटेंगे तो 213 दिया कितना होगा? छः सौ उनचालीस, कितनी बार में ये बाईस आ गया? जीरो। दो सौ तेरह से तुम एक बार में काट दो तो कितना आ गया तुम्हारा? सात, और यही क्या आ गया तुम्हारा वाई। अरे हाँ या ना, हर बार रिमाइंडर वाई सेवन आएगा, हर बार रिमाइंडर सेवन, तुम चेक कर लेना भाई, हर बार रिमाइंडर सेवन आ गया। देखो ना तुमको वैल्यू क्या चाहिए, तुमको वैल्यू चाहिए एक्स माइनस फाइव वाई का, तुमको वैल्यू क्या चाहिए एक्स माइनस फाइव वाई का, और एक्स का वैल्यू कितना, अब दो सौ तेरह, दो सौ तेरह में से सात गुने पाँच घटा लोगे, दो सौ तेरह में से पैंतीस घटा लोगे तो तेरह में से पाँच गया कितना बच गया आठ, और बीस, बीस में सात गया सत्रह, एक सौ अठहत्तर। देखो तो कोई ऑप्शन नहीं किया एक सौ अठहत्तर, yes sir, option number A. आ अब लौट चलें। आया समझ में? पता चला नहीं सवाल का मतलब क्या था? देखो मैं पिछले को एक बार और तुम्हें कॉन्सेप्ट समझा दूं। एक्चुअली इस सवाल में जो होता है ना, रिमाइंडर हम जो वाई माने हैं ना, अगर उसको तुम नंबर में घटा दोगे तो एक्चुअली उस नंबर का सी एफ एक्स होगा। स्टार्टिंग वाले नंबर का सी एफ एक्स नहीं, क्यों? क्योंकि तो काटने के बाद कुछ रिमाइंडर बच रहा है। अब अगर आप इसका डिफरेंस घटाएंगे तो फिर से सी एफ एक्स ही आएगा, लेकिन डिफरेंस घटाने के बाद वही डेटा चलाएगा जो उन तीनों नंबर को आप, आप आपस में घटाइएगा। तो अगर आप उन तीनों नंबर को आपस में घटाइएगा तो घटाने के बाद जो आएगा नंबर, उसका अगर आप सी एफ निकालोगे वही तुम्हारा एक्स आएगा। लेकिन वो जो सी एफ है वो इन तीनों नंबर का नहीं है, इन तीनों में से वाई वाई जो घटाए थे उसका सी एफ होगा एक्स। लेकिन वो जो आएगा नंबर वो इन तीनों को काटेगा अठहत्तर सौ संतानवे, इक्यासी सौ दो, पचासी सौ छत्तीस को, तो हर बार रिमाइंडर सेम आएगा। यस सर, अब हमको आ गया समझ में। और अगर हमको ये बात आ गया समझ में तो गुरुजी दे, आपको हम दे देंगे गुरु दक्षिणा, आपको हम दे देंगे गुरु दक्षिणा। सवाल नंबर सत्रह बना के देखो, पढ़ो ना, तीन नंबर है जिसको ग्रेटेस्ट नंबर एम से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर एन आता है। What is the value of two m minus three n, ये तुम्हारा होमवर्क है और गुरु दक्षिणा है। और एक घंटे तैतीस मिनट का तुम्हारा वीडियो भी बन चुका है, मैं कंटिन्यू बना रहा भाई, आप तो अभी तक तीन चार बार उठ बैठ अटक बटक कर लिए होगा, कोई बात नहीं, हम समझाने में कामयाब हो गए, हमें ऐसा लगता है मेरे भाई। और अगर हम समझाने में कामयाब हो गए हैं तो आप क्या कीजिए, ऐसे वीडियोज को अपने दोस्तों को भी दिखाइए, बोलिए अरे भाई देखना यहाँ मस्त मस्त चीज था, जो हमें डाउट था ना वो सारा क्वेश्चन इस वीडियो में था, एक एक चीज हमारे इस वीडियो में था, तुम भी देख लो, तुम्हारा भी नौकरी लग जाएगा। बस आपको इतना ही काम करना, लेकिन उसके बाद भी आपको काम करना है क्या, जाके प्रीवियस ईयर बनाना है, ये बनाइए प्रीवियस ईयर। एक और वीडियो आपको देंगे और एक और वीडियो में हम क्या करेंगे, वो रिमाइंडर थ्योरम वाला डिस्कस कर देंगे जो पेपर में अक्सर आते रहते हैं। ठीक है मेरे भाई, मैं बहुत देर से बोल रहा, मैं जा रहा पानी पीने, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।